Hello everyone, welcome to Vedemy. और आज हम पढ़ेंगे एनिमल फिजियोलॉजी में ट्रांसपोर्टेशन ऑफ द गैसेस। तो ये रेस्पिरेटरी फिजियोलॉजी का थर्ड लेक्चर है जिसमें हमें पढ़ना है ट्रांसपोर्टेशन ऑफ द गैसेस। इससे पहले हमने पल्मोनरी वेंटिलेशन के बारे में पढ़ लिया था, लंग कैपेसिटी एंड वॉल्यूम्स के बारे में पढ़ लिया था, एंड थर्ड हम स्विच कर रहे हैं ट्रांसपोर्टेशन पे। तो पहले हम क्या पढ़ेंगे, ऑक्सीजन ट्रांसपोर्टेशन के बारे में। तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे तो पहले जाके आप उन वीडियोस को देखिए, क्योंकि ये पूरी जो फिजियोलॉजी है रेस्पिरेटरी फिजियोलॉजी वो इंटरकनेक्टेड है। जब आप फर्स्ट चीज़ को समझेंगे फिर सेकेंड एंड थर्ड, तो आपको सारी चीज़ें बहुत आसानी से समझ में आ जाएंगी। तो आज का लेक्चर अब शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं बता रही हूँ स्ट्रक्चर ऑफ हीमोग्लोबिन। रीज़न ये है कि जब भी हम गैसियस ट्रांसपोर्टेशन की बात करते हैं तो इस लेक्चर में हम पढ़ रहे हैं ऑक्सीजन ट्रांसपोर्टेशन के बारे में। तो ऑक्सीजन का जो ट्रांसपोर्ट है वो 98.5% हीमोग्लोबिन के थ्रू ही होता है। तो सबसे पहले हमें हीमोग्लोबिन के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे पहली ही स्लाइड पे मेंशन करा है कि स्ट्रक्चर एंड फंक्शंस क्या है हीमोग्लोबिन के। तो पहले हम स्ट्रक्चर जानते हैं। तो हीमोग्लोबिन जो है वो कॉम्प्लेक्स प्रोटीन है जिसमें क्वाटरनरी स्ट्रक्चर है और ये कंपोज्ड किए रहता है फोर सब यूनिट को। अब ये कैसे क्वाटरनरी स्ट्रक्चर बनता है, क्या इसकी फोर सब यूनिट है, ये मैं अभी आपको एक एक करके हम ये सारी चीज़ें रिजॉल्व करेंगे। पहले आपको ये पता होना चाहिए कि जो हीमोग्लोबिन है वो क्वाटरनरी स्ट्रक्चर है जिसमें फोर सब यूनिट्स हैं, ठीक। अब इसमें टू, अगर आप मेजर पार्ट की बात करें तो टू मेजर पार्ट है। पहला होता है आपका हीम। तो ये जो हीम पार्ट होता है ये नॉन प्रोटीनस पार्ट है, मतलब हीमोग्लोबिन का डेवलपमेंट ऐसा तो है नहीं कि सीधा बन गया टेट्रामेरिक प्रोटीन, नहीं। अगर आप पूरा सिंथेसिस देखेंगे हीमोग्लोबिन का तो पहले आपकी पायरोल रिंग बनती है, फिर आपका प्रोटोपायरिन रिंग बनती है, फिर उसके बाद आपका हीम ग्रुप अटैच होता है और उसके बाद आपकी जो ग्लोबिन चेन होती है या जो प्रोटीनस पार्ट है वो अटैच्ड होता है। तो स्टार्टिंग में जब आप हीमोग्लोबिन के डेवलपमेंट या सिंथेसिस की बात करेंगे तो आपके लिए जो मिलता है वो नॉन प्रोटीनस पार्ट होता है, जब तक कि आपके हीम के अटैचमेंट, मतलब जो आप पूरा हीम पार्ट कहेंगे। अब ये क्या होता है वो मैं नेक्स्ट स्लाइड में आपको बताऊंगी। तो जो हीम पार्ट होता है वो क्या है आपका, heme group is a non proteinous iron containing component that bind to the oxygen. और यहीं पर ही ये जो आपका नॉन प्रोटीनस पार्ट होता है जिसे हीम पार्ट कहा जाता है, जहाँ पर आयरन आके जुड़ गया है और यही आयरन जो है वो आपके ऑक्सीजन को कैरी करता है। तो हीमोग्लोबिन में जो आयरन वाला पार्ट होता है वो ही आपकी ऑक्सीजन को बाइंड कराता है। अब कैसे कराता है वो मैं आगे आपको बताऊंगी। अब हीमोग्लोबिन में क्या फोर हीम ग्रुप होते हैं। कैसे फोर होते हैं? क्योंकि ये टेट्रामेरिक इन नेचर है, इसमें जो फोर सब यूनिट्स है वो ही मतलब सब यूनिट्स मतलब कि ये हीम ग्रुप की बात है, ठीक है। तो यहाँ पे फोर हीम ग्रुप होते हैं, उसी वजह से जो आपका हीमोग्लोबिन है वो चार ऑक्सीजन, फोर ऑक्सीजन को एक साथ अपने पॉकेट में बाइंड करता है और उनका ट्रांसपोर्टेशन करता है। फिर हम बात करते हैं सेकंड पार्ट की, जो है हमारा ग्लोबिन। तो ये जो ग्लोबिन पार्ट है ये हमारा प्रोटीन स्ट्रक्चर होता है। क्यों? क्योंकि अमाइनो एसिड से बना हुआ होता है और ये प्रोटीन की लॉन्ग चेन होती है। जैसे हम पढ़ते हैं alpha chain, beta chain, gamma chain, delta chain. तो अगर हम एडल्ट की बात करते हैं तो मेजोरिटी में आपका पाया जाता है अल्फा एंड बीटा। वहीं पर अगर हम माइनॉरिटी की बात करते हैं तो आपकी बीटा चेन से रिप्लेसमेंट हो जाता है। अब आप अगर फीटा फीटल हीमोग्लोबिन की बात करेंगे तो उसमें गामा ग्लोबिन चेन होती है, तो वो भी आगे चल के हम पढ़ेंगे। तो वो यहाँ पे है कि जो ग्लोबिन पार्ट है वो आपका प्रोटीन वाला पार्ट होता है जो मेड अप ऑफ होता है आपके अमाइनो एसिड से, और ये जो हीमोग्लोबिन का क्वाटरनरी स्ट्रक्चर है उसमें टू अल्फा चेन इन्वॉल्व होती है and two beta chain involve होती है। और जो ग्लोबिन सब, ये एडल्ट की बात हो गई। वहीं पर अगर आप फीटल हीमोग्लोबिन की बात करेंगे तो beta sub unit is replaced by gamma sub units. फिर नेक्स्ट ये जो आयरन है, अगर ये F E two plus stage में होता है, जब इसको फेरस फॉर्म कहा जाता है, तो ये फे, फेरस फॉर्म ही जो आपका फेरस फॉर्म है वो ही ऑक्सीजन को बाइंड कर सकता है। जो आपका एफ ई थ्री फॉर्म होता है, जो आपका फेरिक फॉर्म होता है, उसको कहा जाता है मेट हीमोग्लोबिन, और ये ऑक्सीजन के साथ बाइंड नहीं करता। तो जब आपका हीमोग्लोबिन ऑक्सीजनेशन स्टेज में होता है, जब वो बाइंडिंग स्टेज में होता है, तो वो बेसिकली फेरस फॉर्म में होता है, और वहीं पर जब वो अनबाउंडेड होता है, ऑक्सीजन को बाइंड नहीं किए रहता है, तब वो आपका फेरिक स्टेज में होता है, जिसे कहा जाता है मेट हीमोग्लोबिन। अब देखो पूरा मैं आपको सिंथेसिस बता देती हूँ हीमोग्लोबिन, तो आप स्ट्रक्चर के थ्रू समझ समझ जाएंगे। पहले है आपका ये पायरोल रिंग। जब आप सिंपली इस रिंग की बात कर रहे हैं, दैट इज कॉल्ड, अगर सिंपल केमिस्ट्री पढ़ी है तो ये है पायरोल रिंग। फिर क्या होता है, जब ये पायरोल रिंग आपस में अटैच्ड होती हैं तो वो बना लेती हैं आपका फोरफायरिन। कई जगह इसको प्रोटोफोरफायरिन भी कहा जाता है। फिर इसके बाद आपका हीम ग्रुप अटैच्ड हो गया, तो ये आपका अब हीमोग्लोबिन का, अब हम कह सकते हैं कि हाँ अब हीमोग्लोबिन बनना शुरू हुआ है, क्योंकि ये जो है जैसे फोरफायरिंग, पायरोल रिंग, आप ये बहुत कंपाउंड में पाएंगे। अगर आप बहुत से फ्लेविनोइड्स की बात करेंगे, फ्लेविनॉन्स की बात करेंगे तो वहां पर ये होगा, लेकिन हीमोग्लोबिन है ये तब कंफर्म होगा जब इसमें आयरन अटैच्ड होता है। इसीलिए कहा जाता है कि हीमोग्लोबिन के टू पार्ट है, एक तो हीम पार्ट, तो यही हमारा पहला पार्ट है जिसे कहा जाता है हीम पार्ट, और ये हमारा नॉन प्रोटीनस पार्ट है, इसीलिए क्योंकि यहाँ पर कोई भी ग्लोबल चेन या, या यहाँ पर किसी भी तरीके के कोई अमाइनो एसिड का भी बाइंडेशन या बाइंडिंग नहीं हुई है, तो ये क्या है, नॉन प्रोटीनस पार्ट है, हीम ग्रुप है। फिर इसके बाद आएगा हमारा हीमोग्लोबिन मोनोमर। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप ये देखिए अमाइनो एसिड की चेन जो है वो डेवलप होने लगी है, जो आपका अमाइनो एसिड्स हैं वो एक एक करके डेवलप होने लगे हैं। तो इस स्थिति में ये बना है लेकिन अभी हीमोग्लोबिन मोनोमर, क्योंकि इसके पास एक आयरन है और एक ही ये पूरा पोरफायरिन जो है कंटेन किए है, तो ये क्या है, हीमोग्लोबिन मोनोमर। अब हीमोग्लोबिन टेट्रामर तब बनेगा जब आपका जैसे एक ये, फिर ऐसे ही दूसरा, फिर ऐसे ही तीसरा और ऐसे ही चौथा जो आपका मोनोमर है, जब चार मोनोमर हीमोग्लोबिन के आपस में जुड़ते हैं तब जाके वो बनाता है हीमोग्लोबिन टेट्रामर। तो इस तरीके से एक मोनोमर के पास एक आपका एफई ग्रुप है, Fe two plus ion, यदि हम बाइंडिंग स्टेज की बात करें तो इस तरीके से हर एक जो हीमोग्लोबिन मोनोमर है उसके पास होगा Fe, Fe, Fe two, ये लिखा भी हुआ है यहाँ पे। तो इस तरीके से इनके पास चार एफई ग्रुप होंगे। तो अब क्या है कि चार बाइंडिंग साइट या चार पॉकेट्स हीमोग्लोबिन के पास होते हैं, तो एक कंप्लीट हीमोग्लोबिन का स्ट्रक्चर आपका हीमोग्लोबिन टेट्रामर के थ्रू बनता है, ना कि मोनोमर के थ्रू। और अगर आपसे इस तरीके का कोई स्ट्रक्चर आपके सामने आ रहा है तो ये बेसिकली मोनोमर है हीमोग्लोबिन का। टेट्रामर जब इसी तरह की मोनोमर की फोर यूनिट्स कंबाइंड होंगी, तो इस तरीके के ये पॉकेट्स बनाते हैं और इसी पे जो है आपका ऑक्सीजन बाइंड होता है। तो यही हमें ऑक्सीजन की ये जो हीमोग्लोबिन है कैसे इसको बाइंड करके ट्रांसपोर्ट करता है, तो हम अब उसको पढ़ेंगे। तो ये तो मैंने आपको बेसिक स्ट्रक्चर बता दिया और किस तरीके से उसका पूरा सिंथेसिस होता है ये बताया। अब नेक्स्ट मैं आपको बता देती हूँ फंक्शंस के बारे में। तो पहला फंक्शन हीमोग्लोबिन का क्या है, प्राइमरली अगर हम देखें तो ये ऑक्सीजन ट्रांसपोर्टेशन में होता है, ठीक है। अगर ब्लड में, जैसे हमने पल्मोनरी वेंटिलेशन में कहाँ तक पढ़ लिया था कि ऑक्सीजन हमारे लंग्स तक आ गई है, लेकिन लंग्स के बाद भी हमारी ऑक्सीजन को पल्मोनरी कैपिलरीज में जाना है, फिर उसके बाद पूरे टिश्यूज में जाना है। अब इसको ऐसे कुछ समझिए कि जैसे अगर ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट किडनी में है, लेकिन अभी ऑक्सीजन अगर हमारी लंग्स में है तो उसको किडनी तक जाने के लिए किसी तरीके के कैरियर की ज़रूरत होगी, व्हीकल की ज़रूरत होगी, और वो व्हीकल ही आपका ब्लड में जो हीमोग्लोबिन है वो होता है, ठीक है। और ऑल्दो बहुत सा अमाउंट ऐसा होता है जो डिजॉल्व फॉर्म में भी ट्रांसपोर्टेट ट्रांसपोर्ट होता है, तो वो भी हम धीरे धीरे डिस्कस करेंगे। तो अभी इसका प्राइमरली फंक्शन क्या है कि ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट कराएगा इन ब्लड। ये बाइंड करता है जब ऑक्सीजन के साथ तो इसको कहा जाता है ऑक्सी हीमोग्लोबिन। अब देखो एक ये जो यहाँ पे जो रिएक्शन होगी वो होती है ऑक्सीजनेशन की, क्योंकि एक प्रोसेस होता है ऑक्सीडेशन और दूसरा होता है ऑक्सीजनेशन। जब ऑक्सीजन मॉलिक्यूल की केवल बाइंडिंग होती है, जैसे हीमोग्लोबिन और ऑक्सीजन की केवल बाइंडिंग हुई, there is no any reaction between haemoglobin and oxygen, तो वो रिएक्शन है ऑक्सीजनेशन।
और जहाँ पर ऑक्सीजन की किसी दूसरे मॉलिक्यूल्स के साथ रिएक्शन होती है और कुछ और ही बना लेते हैं वो कहलाता है ऑक्सीडेशन। तो यहाँ पर ऑक्सीजनेशन की रिएक्शन हुई है और इन दोनों ने एक दूसरे के साथ बाइंडिंग करी और जो आपको फाइनल प्रोडक्ट, प्रोडक्ट नहीं कह सकते, जो फाइनल फॉर्म प्राप्त हुआ मिला वो है हमारा ऑक्सी हीमोग्लोबिन। फिर नेक्स्ट क्या है, जो ऑक्सी हीमोग्लोबिन होता है वो कैरीड करता है टिश्यू को एंड रिलीज ऑक्सीजन जहां पर भी जरूरत होती है। जैसे मैंने आपको बताया कि अगर हार्ट हमारा जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो लंग्स से पूरा ऑक्सीजनेटेड हुआ, फिर आपके लेफ्ट वेंट्रिकल में है, लेकिन इस ऑक्सीजन को ब्लड को किडनी तक ले जाना है तो वो पूरा काम ब्लड करेगा। मतलब ऑक्सीजन को अगर किडनी तक जाना है तो वो पूरा काम कौन करता है, ब्लड में हीमोग्लोबिन करता है। अब जो हीमोग्लोबिन है also transport carbon dioxide in carbamino haemoglobin. तो ये भी एक इसका फंक्शन होता है कि मेजॉरिटी में जो ट्रांसपोर्टेशन है गैसेस का, चाहे वो आप ऑक्सीजन की बात करें या कार्बन डाइऑक्साइड की बात करें, तो वो हमारा हीमोग्लोबिन के थ्रू ही होता है। अब haemoglobin also act as a buffer regulating blood pH, तो ये भी इसका बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है जो कई बार नहीं देखने को मिलता। मतलब बहुत सारी अगर आप बुक्स देखेंगे तो ट्रांसपोर्टेशन की बात करते हैं, लेकिन बफर में भी ये काम करता है। ये कैसे काम करता है वो आगे चल के मैं आपको बताऊंगी, क्योंकि जो हीमोग्लोबिन होता है उसमें जो ग्लोबिन चैन होती है, उसमें जो अमाइनो एसिड्स होते हैं वो बेसिकली बाइंड करते हैं आपके H प्लस आयन को। और ये अब H प्लस आयन कैसे बनते हैं, जब हम CO2 ट्रांसपोर्टेशन पढ़ेंगे तब मैं उसमें आपको बताऊंगी। तो उसी H प्लस आयन की कॉन्सेंट्रेशन के थ्रू ये मेंटेन करते हैं आपके ब्लड के पीएच को। तो ब्लड का जो पीएच हम देखते हैं कि हमारा 7.4 है, तो वो हमारी किसकी वजह से, उसमें हीमोग्लोबिन का भी कंट्रीब्यूशन होता है। फिर जो फीटल हीमोग्लोबिन है वो हमें पता है कि efficiently extract oxygen from the mother blood stream. तो जो हमारा फीटल हीमोग्लोबिन होता है, जब बेबी का डेवलपमेंट होता रहता है मदर की यूटरस में, तो उस टाइम जो हमारी गामा चेन होती है वो बेसिकली हाईली एफिशिएंट होती है कि मदर से जो ऑक्सीजन मदर ले रही है रेस्पिरेशन के थ्रू उसको एक्सट्रैक्ट करती है और फीटस का डेवलपमेंट होता है। अब ओवरऑल अगर देखा जाए तो हीमोग्लोबिन जो है वो इंश्योर भी करता है ऑक्सीजन डिलीवरी को to the cells and carbon dioxide removal को। तो ये बाइंड करता है, ट्रांसपोर्टेट करता है, प्लस में इंश्योरिंग भी करता है। कैसे करता है कि जैसे अब हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ भी बाइंड करेगा, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ भी बाइंड करेगा, तो एट द सेम टाइम इसको क्या करना है, ऑक्सीजन को रिलीज करना है सेल में, और एट द सेम टाइम इसको CO2 को बाइंड भी करना है सेल से और वापस एटमॉस्फेयर में छोड़ना है। तो ये उस चीज़ का भी ध्यान रखता है। अब ये कैसे होता है वो हम ट्रांसपोर्टेशन में पढ़ेंगे। अब ये ज़रा नोट करके आप रखिए, हीमोग्लोबिन को कभी भी आप फ्री स्टेज में नहीं पाएंगे, ये आपकी आरबीसी में ऑल टाइम बाइंड करा रहता है। इसका रीज़न ये है कि जो हीमोग्लोबिन है वो हाईली टॉक्सिक मॉलिक्यूल है।
और अगर इसकी बाइंडिंग आरबीसी में नहीं हुई, अगर ये फ्री रहा ब्लड में, तो ये ब्लड के थ्रू सीधा किडनी में जाएगा, क्योंकि किडनी ही फिल्टरेशन का काम करती है। तो किडनी में ये जैसे ही जाएगा तो इसका मॉलिक्यूल जो है वो छोटा भी होता है, इसका जो मॉलिक्यूलर साइज है वो काफ़ी छोटा है, तो ये इजीली ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशंस के थ्रू चला जाएगा अगर आपके नेफ्रॉन में, तो नेफ्रॉन में अगर ये जाता है तो उसको करता है डैमेज। इसीलिए हमेशा इसकी बाइंडिंग आरबीसी के साथ की जाती है। और जब भी आप ग्लोमेरुलर फिल्टरेशंस की बात करते हैं तो आरबीसी कभी भी फिल्टर आउट नहीं हो पाती, क्योंकि आरबीसी का शेप बड़ा है, इसीलिए हीमोग्लोबिन का भी फिल्टरेशन नहीं होता, तो इनको बाइंड करके रखा जाता है। फिर जो है अगर आप एक आरबीसी की बात करें तो मिलियंस ऑफ मिलियन हीमोग्लोबिन एक आरबीसी के अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो आप सोच सकते हैं कि कितना स्मॉल मॉलिक्यूल है हीमोग्लोबिन और वो कितने एफिशिएंटली उसको काम करना है ऑक्सीजन को लाने का, CO2 को ले जाने का। इसीलिए एक आरबीसी में million of million haemoglobin present होते हैं। अब ये की पॉइंट्स हैं, क्योंकि अब हम बात करें, आई होप कि आप समझ गए होंगे कि हीमोग्लोबिन स्ट्रक्चर क्या है, उसका फंक्शन क्या है। अब हम की पॉइंट्स पढ़ेंगे ऑक्सीजन ट्रांसपोर्टेशन का, क्योंकि अब ये हमारा लेक्चर पूरा ऑक्सीजन ट्रांसपोर्टेशन के ऊपर है। तो सबसे पहले क्या है, जो ऑक्सीजन है उसकी लिमिटेड सॉल्युबिलिटी होती है in water, specially in blood plasma. तो जब इतनी कम सॉल्युबिलिटी है तो इसीलिए अगर आप डिसॉल्व ऑक्सीजन की बात करें तो केवल 1.5% इनहेल ऑक्सीजन जो आप एटमॉस्फेयर से आपके लंग्स में गई और अब वो लंग्स के थ्रू डिफ्यूज होके आपके ब्लड में गई, आपकी पल्मोनरी कैपिलरीज में गई, तो इस पल्मोनरी कैपिलरीज में केवल 1.5% ही ऑक्सीजन डिसॉल्व होगी और वो ट्रांसपोर्ट होगी, क्योंकि इसका जो अगर सॉल्युबिलिटी है वाटर या प्लाज्मा में बहुत कम है। और जो मेजॉरिटी ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है जैसे 98.5, वो आपके हीमोग्लोबिन में बाइंडिंग के थ्रू होता है। अब एक चीज, ये पॉइंट जरा याद रखो कि अगर मैंने 100 ml oxygen, 100 ml, uh, oxygenated blood अगर बॉडी से निकाला जाए और उसमें कैलकुलेट किया जाए कि कितने ml ऑफ ऑक्सीजन थी, क्योंकि हमें पता है कि जब हम ऑक्सीजन को या गैसेस को कंप्रेस्ड करते हैं तो वो लिक्विड फॉर्म में आ जाती हैं, तो इसीलिए यहाँ पर जो गैसेस का मेजरमेंट है वो ml में लिखा जाता है। अब इससे कंफ्यूज मत हो जाना कि गैसेस किस तरीके से ml में आती हैं, ठीक है। तो गैसेस का मेजरमेंट हमेशा ml में ही होता है, क्योंकि जब उनको हाईली कंप्रेस्ड किया जाता है तो वो आपके लिक्विड फॉर्म में आ जाती है। तो अगर मैं 100 ml ऑक्सीजनेटेड ब्लड हमने किसी ह्यूमन बीइंग से लिया और उसमें अगर हम मेजर करते हैं, अगर वो ह्यूमन बीइंग नॉर्मल कंडीशन का है, तो आपकी 20 ml जो है ऑक्सीजन आपको मिलती है। तो 100 ml मतलब अगर ब्लड का सर्कुलेशन हुआ है तो मतलब आपकी जो 20 ml ऑक्सीजन है वो भी साथ में सर्कुलेट हुई है। अब इस पॉइंट को समझे। अब नेक्स्ट क्या है, ये तो मैंने पूरे ब्लड की बात बताई, लेकिन इसमें से कुछ ऑक्सीजन कैसे भी ट्रांसफर हो रही है डिजोल्व फॉर्म में, और बाकी का जो मोर ऑक्सीजन का अमाउंट है वो ट्रांसपोर्ट हो रहा है आपके हीमोग्लोबिन में। तो हम ये कह सकते हैं इस ट्वेंटी एम एल में से जो पॉइंट थ्री एम एल है वो डिजोल्व फॉर्म में ट्रांसपोर्ट होगी और बाकी का जो रिमेनिंग आपका 19.7 एम एल ऑक्सीजन है वो आपके हीमोग्लोबिन से बाइंड करके होगी। तो ये पूरा डिस्ट्रीब्यूशन है जो स्टैंडर्ड डिस्ट्रीब्यूशन है। तो आपको ये चीज़ याद रखनी है कि 100 एम एल ऑफ ब्लड में, ऑक्सीजनेटेड ब्लड में 20 M L of oxygen transport होती है। तो ट्रांसपोर्टेशन टू टाइप का होगा, तो आपकी point three M L dissolve form में एंड 19.7 एम एल आपकी बाइंडेड फॉर्म में ट्रांसपोर्ट होती है। अब हीमोग्लोबिन में ही अभी हमने पढ़ा कि फोर ग्रुप थे, फोर आयरन साइट थी, क्योंकि टेट्रामर था जब भी हम कंप्लीट हीमोग्लोबिन की बात करते हैं। तो इसके पास क्या होती है, फोर पैकेट्स होते हैं। तो ये क्या करता है, फोर ऑक्सीजन को करता है बाइंड। अब नेक्स्ट क्या है, जो ऑक्सीजन एंड हीमोग्लोबिन ये कंबाइंड होते हैं आपके रिवर्सिबली बिल्कुल, क्योंकि इसको क्या करना है, लंग से एल्वियोलाई, और एल्वियोलाई में जो आपकी ब्लड कैपिलरी है वहां पे है हीमोग्लोबिन। तो ये हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन से बाइंड करेगा और टिश्यू तक लेके जाएगा। तो अब इसको ऑक्सीजन को वहां पे छोड़ना भी तो है, तो इसीलिए ये रिवर्सिबली बाइंड करता है। लेकिन ये डिपेंड करता है, ये डिपेंड करता है आपके पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन पे। जहां पर ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर ज़्यादा होगा तो ये सडनली बाइंड कर लेगा, और जहां पर ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर कम होगा तो जो हीमोग्लोबिन है वो सडन ऑक्सीजन को वहां पर रीबाइंडिंग कर देता है उसकी। तो इसीलिए इसका नेचर जो है वो रिवर्सिबल है। अब haemoglobin bound, oxygen bound to the haemoglobin within the red blood cells, ये हमने कई बार डिस्कशन कर लिया है। और यहाँ पर ये मैंने आपको रिएक्शन बताई थी, मैं इसको इरेज करके आपको दिखा देती हूँ। ठीक, तो ये आपकी रिएक्शन है कि कैसे जो आपका हीमोग्लोबिन है अभी रिड्यूस फॉर्म में है, डीऑक्सी फॉर्म में है, ऑक्सीजन के साथ इसने बाइंडिंग करी और आपका ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना लिया, और वहीं पर ऑक्सी हीमोग्लोबिन का डिसोशिएशन भी होता है, तो ये फिर से डीऑक्सी हीमोग्लोबिन बना लेता है। अब यहाँ पर अब हमारा स्टेप बाय स्टेप ट्रांसपोर्टेशन शुरू हो गया, क्योंकि पहला ट्रांसपोर्टेशन तो सिंपली प्लाज्मा में डिसॉल्व होके हुआ था। कितना था वो? था 1.5%। कि सिंपली क्या हुआ कि आपकी ये एल्वियोलाई थी, बताती हूँ, ये अगर आपका एल्वियोलाई है और यहाँ पर है आपकी कैपिलरीज, तो जो आपकी O2 है जो एटमॉस्फेयर से लंग में आई, फिर आपकी एल्वियोलाई से होती हुई सिंपल आई आपकी ब्लड प्लाज्मा में, और इस प्लाज्मा में सारी ऑक्सीजन सबसे पहले ब्लड प्लाज्मा में आती है। ऐसा नहीं है कि सीधा चली जाएगी वो आरबीसी के ऊपर। तो मान के चलो कि सीधी ऑक्सीजन आपकी ब्लड प्लाज्मा में आई, तो इसकी सॉल्युबिलिटी तो वैसे भी बहुत कम है। जब सॉल्युबिलिटी कम है तो केवल 1.5% जो है वो डिसॉल्व हुई और अब उसका ट्रांसपोर्टेशन हो जाएगा, और बाकी का जो 98.5% है अब उसका ही ट्रांसपोर्टेशन का हम स्टेप बाय स्टेप डिस्कशन कर रहे हैं। तो पहले क्या है, oxygen diffusion occur between pulmonary alveolus and the adjacent pulmonary capillaries. मतलब कि जो हमारी एल्वियोलाई है वहां से ऑक्सीजन पल्मोनरी जो हमारी कैपिलरीज हैं वहां पर सिंपली आ जाती है डिफ्यूजन के थ्रू। क्यों? क्योंकि जो हमारा एल्वियोलाई है वहां पर पार्शियली प्रेशर ऑक्सीजन का कम है, ज़्यादा है, जिसको 100 एम एम एच जी कहा जाता है। वहीं पर अगर हम अपनी पल्मोनरी कैपिलरी की बात करें तो वहां पर ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर 40 एम एम एच जी होता है। तो ये सडन डिफ्यूजन के प्रिंसिपल के थ्रू गैसेस जो है पल्मोनरी कैपिलरीज में आ जाएंगी। अब देखो जो पार्शियल प्रेशर है ऑक्सीजन का वो कितना है, 100 एम एम एच जी है। और जो आपका वीनस ब्लड है, मतलब कि एल्वियोलाई में तो 100 एम एल है, लेकिन फिर जो 100 एम एम एच जी है, और लेकिन जो आपका वीनस ब्लड है जहां पर आपका ऑक्सीजन अब जाएगा उसको ऑक्सीजनेटेड बनाएगा, वहां पर ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर कितना है, 40 एम एम एच जी है। ये सारी चीज अभी डायग्राम के थ्रू समझ में आ जाएगी, तो एक बीच में परेशान मत हो जाना कि मतलब क्या 100 क्या 40 कहाँ से क्या कैसे, सारी चीजें एट लास्ट एकदम क्लियर हो जाएंगी। अब इनिशियली क्या है, इनिशियल प्रेशर डिफरेंसेस जो है ऑक्सीजन को डिफ्यूज कराता है, जो आपका 100 एम एम एच जी है और बाद में आपका कितना 40 एम एम एच जी है, तो डिफरेंस कितने का हुआ, 60 एम एम एच जी का हुआ। और ये डिफरेंस जो एल्वियोलाई और आपकी पल्मोनरी कैपिलरीज में है, एल्वियोलाई में 100 और 40 एम एम जो आपका पल्मोनरी कैपिलरी में है, तो डिफरेंस बना 60 एम एम एच जी का। और यही जो डिफरेंस है यही बेसिकली डिफ्यूजन की प्रोसेस को कैरी करता है। अब क्या होगा, जो ब्लड है वो मूव करेगा थ्रू कैपिलरीज और जो पार्शियली प्रेशर है वो आपका इक्वल हो जाता है आपके एल्वियोलाई प्रेशर से। अब ये कैसे होता है ये भी अभी मैं डायग्राम के थ्रू बताऊंगी। तो ये हमारा डायग्राम है, इसको सबसे पहले लिख दो 100, क्योंकि बहुत सी बुक में 104 भी लिखा रहता है, तो हम इसको ऑल्दो 100 करके चलते हैं जिससे आपको अच्छे से याद भी रहे और आप उसको ज़्यादा भूले भी ना। तो देखिए ये क्या है, ये हमारा एल्वियोलाई है। तो सबसे पहले ये हमारे एटमॉस्फेयर से, यहाँ पे मैं लिख दे रही हूँ, ठीक है, तो ये था हमारा एटमॉस्फेयर जहां से हमारी O2 अंदर आई एल्वियोलाई में। तो यहाँ पर O2 का कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, तो कितना है पार्शियल प्रेशर, 100 mmHg। अब ये कहाँ पे, ये हमारी कैपिलरी है, तो कैपिलरी में ये क्या है, ये लिखा हुआ है एट्रियल एंड। एट्रियल एंड मतलब कि क्या है कि यहाँ पे एट्रिया का एंड खत्म हुआ है, मतलब आर्टरीज यहाँ पर खत्म हुई है, तो यहाँ पर आपका क्या होगा, वीनस ब्लड होगा, और यहाँ पे वीनस एंड खत्म हुआ है मतलब यहाँ पर प्योर ब्लड होगा, है ना। ये दूसरे तरीके से बस उन्होंने लिख दिया थोड़ा एडवांस फॉर्म में। आप ये समझिए कि यहाँ पे आपका वीनस ब्लड भरा हुआ है और यहाँ पर वीनस ब्लड की एंड, एंड, एंडिंग हो गई, तो मतलब यहाँ पर आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड हो गया। तो पार्शियली प्रेशर 100 था, यहाँ पर जैसे ही ऑक्सीजन ने देखा कि अरे पार्शियली प्रेशर तो 40 है, तो ये इजीली डिफ्यूज हो गई। क्यों? क्योंकि अब ये ये चाह रहे हैं कि हमारा कॉन्सेंट्रेशन हायर कॉन्सेंट्रेशन से हम लोअर कॉन्सेंट्रेशन की तरफ जाएंगे। तो ये पहले आती है प्लाज्मा में, और प्लाज्मा के थ्रू इनने अपने पार्शियल प्रेशर को सबसे पहले 40 से कन्वर्ट कर दिया 100 mmHg में। तो यहाँ पर वो जो एक लास्ट में पॉइंट लिखा हुआ था, अभी हमने पीछे देखा कि जो ये पार्शियल प्रेशर एल्वियोलाई में है वो कैपिलरी में आने के बाद 40 mm से कन्वर्ट होके 100 mmHg में कन्वर्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि पहले हायर था, फिर जैसे ही गैसेस अंदर की तरफ आई तो वो इक्वल हो गया। और ये ग्राफ भी बिल्कुल वही बता रहा है कि यहाँ पर अगर आप देखेंगे कि ब्लड में ऑक्सीजन के पार्शियल प्रेशर को बता रहा है, और जैसे जैसे पार्शियली प्रेशर आपका 100 पे आया तो इस तरीके से जो आपकी एल्वियोलाई ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर प्लस आपका जो ब्लड का पार्शियल प्रेशर था, ऑक्सीजन का, ब्लड का नहीं, ब्लड में ऑक्सीजन का जो पार्शियल प्रेशर था वो सारे आपके कितने हो गए, 100 mmHg। तो अब आपकी ऑक्सीजन कहाँ, एल्वियोलाई से आ गई पल्मोनरी में, और पल्मोनरी में कितना था, 40 था इनिशियली, और जैसे ही ऑक्सीजन आई तो वो कन्वर्ट हो गया 100 में। अब ये कहाँ आ गया है, पल्मोनरी कैपिलरी में आ गया, मतलब ब्लड में आ गया है। अब ब्लड के थ्रू इसका जो है ट्रांसपोर्टेशन होना है वो कैसे होगा, तो यहाँ से देख लीजिए, ये वही डायग्राम है जो मैंने बताया है आपको। तो अब ये कैसे होगा कि सबसे पहले जो राइट हार्ट है, राइट हार्ट में मैं रिवाइज करा रही हूँ एक बार, जो राइट हार्ट है वहां पर आपका कौन सा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, जहां पर पार्शियल प्रेशर कितना है, 40 mmHg है। अब क्या होगा, जो पार्शियल प्रेशर है वो आपका प्रोड्यूस किया जाता है, इस लाइन को याद रखो, केवल डिसॉल्व ऑक्सीजन के साथ। ये जो यहाँ पर आपको 100 mmHg मिला है पार्शियल प्रेशर, यहाँ पे ये अभी बाइंड, अभी जो आपकी ऑक्सीजन है उसने हीमोग्लोबिन के साथ बाइंड नहीं किया है, ऑक्सीजन सिंपली आपकी ब्लड प्लाज्मा में अभी आई हुई है और इसने केवल पार्शियल प्रेशर को चेंज किया है, अभी बाइंडिंग नहीं हुई है, ठीक है।
तो जो आपका ये पार्शियली प्रेशर आपको मिला है 40 से 100, वो केवल आपकी डिसॉल्व ऑक्सीजन की वजह से हुआ है, नॉट बाउंडेड, क्योंकि जैसे ही अब ये बाइंड कर जाएगी हीमोग्लोबिन से और हीमोग्लोबिन बाइंड करके सारी ऑक्सीजन को ले जाएगा, तो अगेन आपका जो प्रेशर है वो 40 होगा। फिर ये इसको लगेगा कि अरे फिर 40 हुआ, फिर ऑक्सीजन को ये डिफ्यूज कराएगा, फिर हीमोग्लोबिन बाइंड करेगा, फिर तो इसी वजह से हमारी ब्रीदिंग कंटिन्यू होती है और कंटिन्यू ये साइकिल चलती रहती है, चलती रहती है। तो अगर कुछ सेकंड्स के लिए ये प्रेशर क्रिएट हुआ है तो वो बस उस वजह से हुआ है कि जो ऑक्सीजन है वो सडन आपकी एल्वियोलाई, वो आपकी पल्मोनरी कैपिलरी में आई है। अब हीमोग्लोबिन अगर इसको बाइंड करके ले जाएगा तो फिर से ऑक्सीजन नहीं बचेगी, तो फिर से पार्शियल प्रेशर घट के आ जाएगा 40 एम एम एच जी। अब देखिए, अब यहाँ पर एक बहुत इंटरेस्टिंग बात है, जब आपका पार्शियल प्रेशर इस ब्लड में जब 40 एम एम एच जी था तो वहां पर आपके जो 3 पैकेट्स थे, 3 पॉकेट्स थे आपके हीमोग्लोबिन के, वो ऑलरेडी बाइंडेड थे ऑक्सीजन से, तो मतलब सैचुरेशन 75% ऑलरेडी था। देखिए अब इसको ऐसे समझिए कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि ये है आपका हीमोग्लोबिन, इसके पास कितने, 1 2 3 और ये 4 पैकेट है, 4 पैकेट्स है। अब ये जो 4 पॉकेट्स इसके पास है, तो ये इसके पास बस कितनी कैपेबिलिटी है कि ये एक बार में केवल 4 ऑक्सीजन को बाइंड करेगा। लेकिन होता क्या है कि जब हीमोग्लोबिन, जब पार्शियल प्रेशर, मतलब इस तरफ भले ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड था, तो आरबीसी तो सब जगह है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में भी आरबीसी, ऑक्सीजनेटेड ब्लड में भी आरबीसी है, तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में भी जो आरबीसी, तो जब आपका ये पार्शियल प्रेशर 40 था तो ये 3 जो ऑक्सीजन थे ऑलरेडी बाइंड के बाइंड ही थे। तो कहने का मतलब ये है कि ऑक्सीजन जो है, जो हीमोग्लोबिन है, ये 3 यहाँ पे बाइंड थे, केवल एक ये जो है ये बस आपके पास खाली है, केवल एक जगह खाली है। तो कहने का मतलब ये है कि जब आपकी आरबीसी में हीमोग्लोबिन आपके डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में भी रहता है तो आपकी क्या 3 ऑक्सीजन की जगह तो वैसे भी भरी हुई रहती है, केवल इस सिचुएशन में जब वो आएगा, जब वो ऑक्सीजनेटेड यहाँ पर आपका, सॉरी, यहाँ पे जब आपका पार्शियल प्रेशर 100 है, मतलब ऑक्सीजन आएगा, तो केवल एक ही ऑक्सीजन को जो है वो बाइंड करता है। तो ये जो पूरी कहानी है ये केवल एक ही ऑक्सीजन को टिश्यू में डिसॉल्व करने की है बाय एक हीमोग्लोबिन, बाय एक हीमोग्लोबिन, ऐसा नहीं कि पूरा आप समझ लें। तो देख रहे हैं कि 75 इसीलिए लिखा जाता है कि जो आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो 75% हीमोग्लोबिन उसमें ऑलरेडी सैचुरेटेड होता है, केवल 25% जो है, केवल एक ऑक्सीजन आपकी बाइंडिंग होके जाएगी सीधा टिश्यू पे और टिश्यू में आपकी उसी ऑक्सीजन को डिलीवर किया जाएगा। तो मैंने अभी आपको बताया कि आपके 100 ml ब्लड में कितनी थी, 20 ml oxygen थी, तो आप कह सकते हैं कि केवल 5 ml oxygen ही डिलीवर की जाती है, लेकिन एक्सरसाइज में ये थोड़ा डिफरेंट सिचुएशन होता है। तो अभी आपको बस ये याद रखना है कि जो आपका हीमोग्लोबिन है, जो आपकी आरबीसी है, जहां पर पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का 40 mmHg है, वहां पर हीमोग्लोबिन के जो 3 पाउचेस हैं, 3 पैकेट्स हैं, वो ऑलरेडी बाइंड किए रहते हैं, जिसे कहा जाता है 75% सैचुरेशन। अब क्या होगा, वही बात है कि जब ब्लड जो है वो राइट हार्ट से आपके लंग्स में जाता है, मतलब अभी ब्लड डीऑक्सीजनेटेड है और वो लंग्स में जब जाएगा तो वो ऑलरेडी 75% सैचुरेटेड होता है, ऑलरेडी उसमें 3 ऑक्सीजन जो है वो बाउंड किए रहती हैं। अब क्या होगा कि जो O2 है जब वो कम आ, मतलब filter come first in a plasma at the partial pressure of the 100 mmHg, तो यहाँ पर आपका जो हीमोग्लोबिन का सैचुरेशन है वो आपका 100% हो जाएगा। इसका कहने का मतलब ये 75 तो ऑलरेडी वो सैचुरेट होके आएगा। फिर क्या होगा कि ऑक्सीजन का डिफ्यूजन हो गया आपका पल्मोनरी कैपिलरी में और पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का हो गया आपका 100 mmHg। तो इस 100 mmHg में एक और ऑक्सीजन जो है आपका हीमोग्लोबिन पे बाइंड करेगा और आपका जो सैचुरेशन है हीमोग्लोबिन का वो 100% हो जाता है। तो अब ये तो यहाँ की बस रिएक्शन है, यहाँ पे कि जैसे आपके राइट हार्ट से ब्लड आया लंग्स में, तो ब्लड जैसे ही आपका राइट हैंड साइड से आया था तो 3 पॉकेट्स जो थे वो हीमोग्लोबिन के बाइंडेड थे, और जैसे ये लंग्स से बाहर निकला तो लंग्स से ये बाहर कैसे निकला, आपकी एल्वियोलाई से होते हुए, क्योंकि एल्वियोलाई लंग्स का ही पार्ट है, तो जैसे ही ये बाहर निकला लंग्स से, मतलब ये लेफ्ट साइड आया, लेफ्ट हार्ट में आया, तो तब हीमोग्लोबिन का 100% सैचुरेशन है, हीमोग्लोबिन के चारों पैकेट्स पाउचेस बाउंडेड हैं। वही तो वही चीज़ यहाँ पर लिखी है। फिर अब नेक्स्ट देखिए, यहाँ पर मैंने थोड़ा सा एक कैलकुलेशन आपको बताया। देखो डरने की ज़रूरत नहीं है, सब चीज़ें समझ में आ जाएंगी। कई बार मुझे लगता है कि शायद मैं डिलीवर कर रही हूँ, पता नहीं आप लोग समझ पा रहे हैं या नहीं समझ पा रहे, इसीलिए मैं चीज़ों को बहुत रिपीट करके बताती हूँ कि एट द लास्ट आप सारी चीज़ें समझ जाए। तो यहाँ पर मैंने क्या मेंशन करा है, maximum amount of the oxygen can bind with haemoglobin. तो ये एक तरीके का कैलकुलेशन है कि जो हीमोग्लोबिन है वो कितनी मैक्स टू मैक्स ऑक्सीजन को कैरी कर सकता है। तो देखिए अगर आप 100 ml ब्लड की बात करें तो अगर 100 ml हमने किसी human being, normal human being है, उसमें कोई डिजीज नहीं है, तो उसका ब्लड लिया तो उसमें जो है वो 50 ग्राम आपका हीमोग्लोबिन प्रेजेंट रहता है।
अब अगर 50 ग्राम 100 ml ब्लड में है तो होगा क्या कि each gram of the haemoglobin can carry maximum of 1.5 ml of oxygen. ये मैंने क्यों लिखा है, क्योंकि जो 50 ग्राम हीमोग्लोबिन है वो 100, लेकिन एट द सेम टाइम अभी हमने पहले पढ़ा कि 20 ml oxygen भी तो यहाँ पे जा रही होगी। 100 ml ब्लड में 15 ग्राम ऑफ हीमोग्लोबिन होता है और आपकी 20 ml oxygen होती है। तो अगर हमें कैलकुलेट करना है कि हमारा 1 ग्राम हीमोग्लोबिन कितनी ऑक्सीजन को कैरी करता है, तो हम इस फॉर्मूला के थ्रू फिफ्टीन, ट्वेंटी डिवाइडेड बाई फिफ्टीन के थ्रू इसको कैलकुलेट कर लेंगे। तो दिस मीन जो 15 ग्राम हीमोग्लोबिन है वो बाउंड करेगा हमारी 20 ml oxygen को। यही बात है, चाहे आप इसको ऐसे कह दें या फिर इसको ऐसे कह दें। अब क्या होगा, तो इसको अगर हमें वॉल्यूम परसेंटेज के बेसिस पे करना है, अभी ग्राफ में भी मैं आपको बताऊंगी, तो ये एक्सप्रेस होगा 20 वॉल्यूम परसेंटेज, मतलब 20 ml ना कह के हम उसको 20 वॉल्यूम परसेंटेज भी कह सकते हैं, ठीक। तो देखो ये एक डायग्राम है, इस डायग्राम में हमने क्या मेंशन करा है, pressure of the oxygen in blood, और यहाँ पर मैं आपको बता रही हूँ हीमोग्लोबिन सैचुरेशन का। तो ये देखिए, जब जैसे ही पार्शियल प्रेशर 100 है, यहाँ पर जब पार्शियल प्रेशर 100 था, मतलब आपका ब्लड पूरे तरीके से ऑक्सीजनेटेड है, तो जो आपका हीमोग्लोबिन का सैचुरेशन है वो भी 100% है। क्यों? क्योंकि आपकी सारी चार के चार पैकेट्स बाइंडेड हैं एकदम आपकी ऑक्सीजन से। फिर जैसे ही ये 90% हुआ तब आपका सैचुरेशन यहाँ पे आया, इसका मतलब ये है ये 95 कुछ है। फिर जब ये 80 पे गया तो ये आपका 90% पे पहुंचा। तो इसका जो ग्राफ है वो आपका बनता है कुछ सिग्मोइडल टाइप। आपका ग्राफ लीनियर नहीं बनता है, ऐसा नहीं कि 100% सैचुरेशन में 100% पार्शियल प्रेशर पे 100% सैचुरेशन, फिर 90% पार्शियल प्रेशर पे 90% सैचुरेशन, ऐसा नहीं होता। इसका ग्राफ बनता है पूरा आपका सिग्मोइडल टाइप इस तरीके का। और फिर यहाँ पे जो सैचुरेशन है, अगर आप 50 पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का होगा या उससे कम होगा, तब जाके आपका ये जो है हीमोग्लोबिन सैचुरेशन थोड़ा सा कम होना शुरू होगा। तो आप देख सकते हैं कि हीमोग्लोबिन की ऑक्सीजन के साथ बाइंडिंग कितनी ज़्यादा टाइट होती है। इसीलिए जो अभी हमने पढ़ा था कि partial pressure at the partial pressure of O2 अगर 40 mmHg भी है, स्टिल हीमोग्लोबिन जो है वो 3 ऑक्सीजन को बाइंड करता है आपका हीमोग्लोबिन। जब आप पार्शियल प्रेशर 40 से नीचे होगा तब जाके ये जो है ऑक्सीजन को लीप करवाएगा या फिर ऑक्सीजन को जो है छोड़ेगा।
तो यहाँ तक जब आप 40 से नीचे पार्शियल प्रेशर करेंगे ऑक्सीजन का, तब जाके आपका जो हीमोग्लोबिन सेचुरेशन है वो कम होगा, तब जाके आपकी जो ऑक्सीजन की बाइंडिंग है हीमोग्लोबिन से वो कम होगी और सेचुरेशन कम होगा। फिर नेक्स्ट यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग चीज आ जाती है, ठीक है। अब वो क्या है, अब इसको थोड़ा समझने की कोशिश करिए। अभी हम, मैंने आपसे क्या कहा, ये एल्वियोलाई था, लास्ट में हम सब चीज़ों को समराइज कर लेंगे तो सब याद हो जाएगा। ये आपका है पल्मोनरी कैपिलरीज, जिसको मैं पीसी लिख रही हूँ। ये है आपका राइट हार्ट और ये है आपका लेफ्ट हार्ट। तो एल्वियोलाई है मतलब पार्शियल प्रेशर ऑफ O2 कितना है, 100 एम एम एच जी। और यहाँ पर क्या है आपका राइट हार्ट मतलब वीनस ब्लड है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, तो पार्शियल प्रेशर ऑफ O2 आपका यहाँ पे कितना होगा, 40 एम एम एच जी। और जैसे ही यहाँ पर ये ऑक्सीजन आया डिफ्यूजन के थ्रू, तो यहाँ पर ऑक्सीजन का जो है अमाउंट आपका बढ़ा, और जब ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड में कन्वर्ट हुआ तो अब यहाँ पर पार्शियल प्रेशर ऑफ O2 कितना होगा, 100 एम एम एच जी। लेकिन जैसे ही ये लेफ्ट हैंड साइड से, सॉरी लेफ्ट हार्ट की तरफ ये जाता है, तो वहां पर एक और सर्कुलेशन शुरू होता है, that is called bronchial circulation. ये है आपका पल्मोनरी सर्कुलेशन, जहां पर आप पल्मोनरी की बात कर रहे हैं। और सडन होता क्या है कि जैसे ही यहाँ पे आप देखेंगे कि ये तो पूरा पल्मोनरी, ये वेना कैवाज वगैरह है राइट हैंड से, अब ये यहाँ पर क्या है, लंग्स है, तो यहाँ से आपका ब्लड आया आया और आया यहाँ पे। लेकिन एट द सेम टाइम होता क्या है कि ये आपका पहले कहाँ पे आया, राइट लेफ्ट, ये है लेफ्ट ऑरिकल और ये है आपका लेफ्ट वेंट्रिकल, ये है आपका राइट ऑरिकल। तो ब्लड सबसे पहले कहाँ आ गया आपका, लेफ्ट ऑरिकल में। अब ये कहाँ पर आएगा, ये आएगा आपका लेफ्ट वेंट्रिकल में। लेकिन एट द सेम टाइम यहाँ पर एक ब्रोंकियल वेन होती है, क्या होती है, ब्रोंकियल वेन। और ये जो आपकी ब्रोंकियल वेन होती है, ये इम्प्योर ब्लड को, ये जो यहाँ पर लिखा हुआ है, ये इम्प्योर ब्लड को इंसर्ट कर देती है आपके प्योर ब्लड के साथ। तो जहां पर अभी आपका पार्शियल प्रेशर 100 एम एम एच जी था, वो कम होके कितना हो जाता है, 95 एम एम एच जी। ये क्यों ऐसा हुआ? ये इसीलिए ऐसा हुआ कि अभी जो आपके पास पूरा ब्लड था, 100% ब्लड आपका ऑक्सीजनेटेड था, लेकिन इसने क्या किया कि कुछ ऐसा ब्लड भी जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड था वो इसके साथ मिक्सिंग कर दी। तो होगा क्या कि अब आपका जो ब्लड है 100% वो 100% ऑक्सीजनेटेड नहीं हुआ। तो जहां आपका पार्शियल प्रेशर 100 एम एम एच जी था, वहां पर आपका पार्शियल प्रेशर घट के आ गया 95।
और ये 95 पार्शियल प्रेशर पे ही आपका पूरा काम होता है अगर प्रैक्टिकली देखा जाए तो। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ तक जो हमारा पल्मोनरी में लेफ्ट, अ, जब हमारे लंग्स तक जब गया तो 100 एम एम ही था, लेकिन जब वो 100 एम एम वापस आया आपके लेफ्ट वेंट्रिकल में, और अब जब वो एओर्टा के थ्रू पूरी बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट होगा आपका ब्लड, उसमें ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर होगा 95 एम एम एच जी। तो वो ही ऐसे लिखा है कि जब blood return to the left heart बिल्कुल with 100 M M H G, but bronchial vein जो है वो इंसर्ट कर देती है आपके वीनस ब्लड को इनटू द लेफ्ट हार्ट। ठीक है, यहाँ पर जो आपका 100 एम एम एच जी के साथ आपका O2 का पार्शियल प्रेशर था, O2, अ, ब्लड फुल्ली ऑक्सीजनेटेड था, लेकिन यहीं पर इंसर्ट कर दी गई ब्रोंकियल वेन को, जिस वजह से इसका पार्शियल प्रेशर घट के आ गया 95 एम एम एच जी। तो अब क्या होगा कि अंडर पार्शियल प्रेशर 100 M M H G 100% saturation था, लेकिन 95 के केस में इसका जो हीमोग्लोबिन का सेचुरेशन है वो बचता है 97% सेचुरेशन। तो यही अब 97% सेचुरेशन यही आपका पूरा जो है अब पूरे टिश्यू में कैरी किया जाएगा। यहाँ तक भले 100 था, लेकिन जब लेफ्ट हार्ट से ब्लड निकला तो वो 95 M M H G partial pressure के साथ निकला, तो आपका सेचुरेशन हीमोग्लोबिन का कितना है 97%। तो ये बात आपको याद रखनी, इसीलिए मैंने आपको कहाँ से ये ट्विस्ट आता है, कहाँ से ये अलग से एक ब्यूटी आती है, तो मैंने आपको बताई। तो आपको आई होप कि ये चीज़ क्लियर है और याद भी रहेगी कि आपका deoxygenated blood 40 M M H G, oxygenated blood 100 M M H G, even left, अ, जो आपका वेंट्रिकल है वहां पर भी 100 एम एम एच जी, लेकिन लेफ्ट वेंट्रिकल से ही ट्विस्ट आया और वीनस, अ, जो ब्लड था वहां पे थोड़ा सा इंसर्ट हुआ, जिस वजह से पार्शियल प्रेशर घट के आ गया ninety seven H, अ, 95 एम एम एच जी और सेचुरेशन हो गया हमारा 97%। अब देखो हमने कहाँ कहाँ बात कर ली, हमने बात कर ली पल्मोनरी वेंटिलेशन, जो पुराना लेक्चर था उसमें मैंने आपको बताया था कि कैसे जो गैसेस हैं वो लंग्स तक आई। फिर हमने अभी पिछली स्लाइड में एल्वियोलाई से कैसे पल्मोनरी कैपिलरी में आती है, तो सिंपल डिफ्यूजन के थ्रू आती है। अब डिफ्यूजन में जब पल्मोनरी कैपिलरीज में आपकी आ गई तो वहां पर हीमोग्लोबिन ने ऑक्सीजन को बाइंड कर दिया। एट द पार्शियल प्रेशर 100, चारों के चारों पैकेट्स बाइंडेड थे आपके हीमोग्लोबिन से। एट द पार्शियल प्रेशर 40, केवल 3 ऑक्सीजन बाउंडेड थे आपके हीमोग्लोबिन से। लेकिन जैसे ही आपका पार्शियल प्रेशर कम हुआ, तो देखो आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हो, जैसे जैसे आपका पार्शियल प्रेशर कम होगा वैसे वैसे आपका हीमोग्लोबिन सेचुरेशन भी कम होता है। क्यों? क्योंकि अब ऑक्सीजन कम है, जब ऑक्सीजन ही कम है तो बाइंड क्या करेगा हीमोग्लोबिन, है ना, तो बाइंडिंग जो है होगी ही नहीं, तो सेचुरेशन कम होगा। अब नया स्टेप आया है कि जो हमारा एट्रियल ब्लड होता है, ब्लड इन कैपिलरीज, ये हम पढ़ रहे हैं diffusion of the oxygen from the peripheral capillary into tissue. अब लंग से ढेर सारी कैपिलरीज निकली हैं जो अपने अलग अलग ऑर्गन तक जाती हैं। कुछ कैपिलरीज ब्रेन तक जा रही हैं, कुछ हमारी लीवर तक जा रही हैं, कुछ किडनी तक जा रही हैं, कुछ स्टमक तक जा रही है। तो कितनी सारी ऐसी कैपिलरीज है। लेकिन हार्ट हमारा कहाँ है? हमारा तो हार्ट अब सेंटर में है, हमारे एंटीरियर पोर्शन में। तो ब्लड को पोस्टीरियर पोर्शन में ऑक्सीजन को ले जाना, किडनी तक ले जाना, आपके लीवर तक ले जाना, स्टमक तक ले जाना, ये सारा काम कौन करता है? कैपिलरीज ही करती हैं, जो कहलाती हैं एट्रियल कैपिलरी या एट्रियल आर्टरीज भी जिन्हें कहा जाता है, जो प्योर ब्लड को, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करेंगी। तो जो आपकी एट्रियल ब्लड ना कैपिलरीज, वहां पर पार्शियल प्रेशर कितना होगा? अब अब पार्शियल प्रेशर है 95 mm Hg। क्यों? क्योंकि ये आर्टियल ब्लड की बात हो रही है। आर्टरीज में जो लेफ्ट आपके वेंट्रिकल से आर्टरीज निकल चुकी हैं, आपके टिश्यूज तक जो कनेक्ट कर रही हैं, उसमें ऑक्सीजनेटेड ब्लड में ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर कितना होगा? 95 mmHg, not 100 mmHg। ठीक है, इस बात को याद रखना। अब क्या होगा, जो इंटरस्टिशियल फ्लूइड है अराउंड द टिश्यू, वहां पर पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का कम है, 40 mmHg है और बिल्कुल कम होता है क्योंकि हमें वहीं तो ले जाना है, वहीं हमें ऑक्सीजन को लेके जाना है ना। एटमॉस्फेयर में तो हमेशा ज़्यादा होता है, लेकिन हमारी बॉडी में टिश्यू में ऑक्सीजन का कॉन्सेंट्रेशन कम होता है, तो इसीलिए हम उसको कैरी करते हैं। तो इंटरस्टिशियल फ्लूइड में कितना है? 40 mmHg। अब क्या होगा, a notable pressure differences initiate O2 rapid O2 diffusion into the tissue. अब देखो ये कितना है, 95 है और एक कितना है, 40 है, तो ऑब्वियस सी बात है कॉन्सेंट्रेशन में फिर से डिफरेंसेस आया और डिफ्यूजन के थ्रू जो आपकी O2 है वो आपकी कैपिलरी से सीधा कहाँ पहुंच जाएगी, टिश्यू में पहुंचेगी। अब कैपिलरीज जो है वो quickly partial pressure of O2 equal कर देगी 40 mmHg के। ये कैसे, ये मैं बताऊंगी अभी आपको। फिर ब्लड जो है वो लीव करता है, blood leaving capillaries into systemic vein, जहां पर आपका पार्शियल प्रेशर जो है O2 का वो 40 mmHg है। अब इस डायग्राम के थ्रू आपकी वो चीज़ भी क्लियर हो जाएगी। ये आपका पूरा डायग्राम है, ये है आपकी सेल और सेल्स का ग्रुप ही आपका हो जाएगा टिश्यू, और ये जो आपको वाइट वाइट पोर्शन दिख रहा है ये है आपका इंटरस्टिशियल, ये है आपका इंटरस्टिशियल फ्लूइड। तो अब आप ये देखिए जो आपकी आर्टरी है वो आपकी प्योर ऑक्सीजनेटेड ब्लड को करे हुए है कैरी। तो पार्शियल प्रेशर ऑफ O2 कितना था, O2 का पार्शियल प्रेशर यहाँ पे है 95 mmHg। अब इसने देखा कि पहले ये आएगी इंटरस्टिशियल फ्लूइड में, तो यहाँ पर पार्शियल प्रेशर कितना है, 40 mmHg है, तो डिफरेंस है, तो हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन की तरफ गई, तो सबसे पहले आ गई कहाँ पे, आपकी इंटरस्टिशियल पे। तो जैसे ही इंटरस्टिशियल पे, अब यहाँ पे, यहाँ की पूरी ऑक्सीजन जब यहाँ पे आई तो ऑब्वियस है तब तक डिफ्यूजन होगा जब तक इक्वल ना हो जाए। तो यहाँ का भी आपका पार्शियल प्रेशर कितना हो जाएगा, 40, और यहाँ का भी आपका जो 40 है तो यहाँ पर अब आई। अब उसके बाद लेकिन ये जो सेल है इनका पार्शियल प्रेशर कितना है ऑक्सीजन का, यहाँ पे है 23 mmHg, तो ये ऑक्सीजन अब डिफ्यूज होके आ जाएगी आपकी सेल्स में। लेकिन जब यहाँ पे इसने पूरी अपनी ऑक्सीजन दे दी तो ये पूरा 40, अब ये 40 बन गया 40 mmHg, तो ये क्या है हमारा वीनस ब्लड है। अब ये फिर से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड हो गया, मतलब 40 mmHg हो गया, लेकिन 40 mmHg है। बाकी यहाँ पर जो आपका ब्लड है जिसमें आरबीसी है, जिसमें आपका ये हीमोग्लोबिन है, यहाँ पर स्टिल तीन ऑक्सीजन जो है वो अभी ज्वाइंट है, केवल एक ऑक्सीजन की डिलीवरी जो है यहाँ पर की गई है, ओनली वन ऑक्सीजन। तीन अभी भी बाइंडेड है क्योंकि ये हम शुरू से पढ़ते आ रहे हैं, at the partial pressure of 40, at the partial pressure of oxygen अगर 40 है तो आपके थ्री पैकेट्स जो रहेंगे हीमोग्लोबिन के वो ऑक्सीजन के साथ ऑलरेडी बाइंड होंगे, तो केवल एक ऑक्सीजन यहाँ पर दी जाएगी। और फिर से ये जो पूरा हीमोग्लोबिन है ये ब्लड है आपके राइट हार्ट में जा, राइट हार्ट में जाएगा, फिर उसके बाद ये लंग्स में जाएगा, फिर वहां से एल्वियोलाई के बाद जो वो 40 mm अभी कैपिलरी में है, फिर उसके बाद वो 100 ml alveoli का था, गैस ऑक्सीजन का डिफ्यूजन होगा, फिर से इसको 100 बनाया जाएगा, फिर जब तक लेफ्ट हार्ट से निकलेगा तो ये 95 बन जाएगा, उसके बाद फिर ऑक्सीजन की बाइंड। तो इस तरीके से ये जो साइकिल है चलती रहती है। अब यहाँ पर मैंने एक चीज और माइंड वो करी है कि haemoglobin release oxygen in tissue. तो अभी तो मैंने आपको वो सिंपली बता दिया था, लेकिन यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको डीप में ले जा रही हूँ कि हीमोग्लोबिन अब कैसे जो है वो रिलीज करता है ऑक्सीजन को। तो कहाँ तक आ गई हमारी ऑक्सीजन, अभी आ गई है, पूरा ब्लड के थ्रू सर्कुलेट कर रही है। अब ऐसे सामने टिश्यू है, अब बस हीमोग्लोबिन को वहां पे रिलीज करना है ऑक्सीजन को उस टिश्यू के ऊपर। तो है क्या, अगर आप टोटल क्वांटिटी की बात करें, O2 बाइंड करा है जो हीमोग्लोबिन इन नॉर्मल सिस्टमेटिक या फिर आर्टियल हार्ट, बिल्कुल जो कितना परसेंट सेचुरेटेड है वो है 97% सेचुरेशन, मतलब आपका 20 ml जहां पर 100% ऑक्सीजन, 100% सेचुरेशन में 20 ml थी, तो 95, 97% सेचुरेशन में मानी जाती है 19.4 ml।
ठीक है, तो मतलब ऑक्सीजन जो है हीमोग्लोबिन के पास कितनी है, 19.4 एम एल। अब क्या होगा, passing on the passing through the tissue capillaries this amount is reduced on the average to 14.4 ml। मतलब इसका ये है कि मैंने जैसे आपको पहले ही बताया कि पार्शियली प्रेशर में जब 95 था उसके बाद आपका टिश्यू में इंटरस्टिशियल फ्लूइड में कितना है, 40 है। तो ये क्या करेगा कि 19.4 ml टोटल ऑक्सीजन है, जितनी भी ऑक्सीजन रहेगी केवल एक ऑक्सीजन वहां पर ये देगा और बाकी का जो 3 एम एल मतलब कि जो 75 सेचुरेशन है वो रिमेन रहना है। तो हीमोग्लोबिन के साथ 14.4 एम एल ऑक्सीजन बाइंड करी की करी रहती है, समझे। 75% सेचुरेशन रहेगा ही रहेगा, तो ये 75% वहां छोड़ेगा ही नहीं, ये अपने साथ ही इतनी ऑक्सीजन को बाउंड करे रहता है। तो अब आप सोच रहे होंगे कि जब इसको वापस ही लेके जाना है, जब ये 20 एम एल वहाँ से कैरी करके लेके आया और इसने केवल 20 नहीं मतलब जैसे 19.4 एम एल ये कैरी करके लेके आया उतनी दूर से, और ये वापस लेके जा रहा है 14.4, तो मतलब ये मिनिमम 4.8 से 5 एम एल ही दे रहा है, तो इतनी क्या मेहनत करनी है ना। तो लेकिन ये इसीलिए होता है कि अभी जब एक्सरसाइज की सिचुएशन आएगी, जब टिपिकल सिचुएशन आएगी, तो तब इन ऑक्सीजन को भी रिलीज करा लिया जाता है। अभी हमें ज़रूरत नहीं है, इसीलिए हम बस इसको रखे हुए हैं हीमोग्लोबिन में। जब भी हमें जिस टिश्यू में जिस भी ऑर्गन में ज़रूरत होगी तो ये रिलीज भी होती हैं। ये कैसे होती हैं वो मैं आपको अभी आगे बताऊंगी। तो अभी आप ये समझिए कि नॉर्मल सिचुएशन में क्या हुआ, ये ट्वेंटी एम एल कैरी करके लाया, मतलब कि सॉरी 19.4 एम एल मुझे कहना चाहिए, क्योंकि अब पार्शियल प्रेशर जो है वो 95 था, सेचुरेशन 97 था, और यहाँ पर इसने जो है 4.8 से 5 एम एल ही डिस्ट्रीब्यूट करा और बाकी जो है 70% सेचुरेशन एज इट इज रहा। अब क्या होगा कि अंडर नॉर्मल कंडीशन वो केवल 5 एम एल जो O2 है वो आपकी कहाँ transport from lungs to the tissue, अगर आप 100 एम एल ब्लड की बात कर रहे हैं, ठीक है। अब इस बात को समझने की कोशिश करना कि यहाँ पर मैंने पूरा कैलकुलेशन आपको 100 एम एल ब्लड का बताया, तो आप इससे भी कंफ्यूज मत हो जाना कि ये एक रेस्पिरेशन के थ्रू केवल 5 एम एल ऑक्सीजन आ रही है। ये मैंने 100 एम एल को लिया था एज अ बेस, ठीक है, एज अ सब्जेक्ट। तो हम क्या कहेंगे, तो अगर 100 एम एल जो है वो 5 एम एल ऑक्सीजन को एक साइकिल में पूरा टिश्यू तक रिलीज कर रही है, तो आपका जो 1000 एम एल ब्लड है वो 50 एम एल ऑक्सीजन को कैरी करेगा, मतलब, अ, 50 एम एल ऑक्सीजन को डिस्ट्रीब्यूट करेगा, कैरी नहीं डिस्ट्रीब्यूट करेगा।
तो 500 या 5 लीटर ब्लड जो है वो 250 ml ऑफ O2 इसको डिस्ट्रीब्यूट करेगा। तो हमें पता है जो हमारा कार्डियक आउटपुट है वो हमारा कितना है, 5 लीटर है। जो हमारा कार्डियक आउटपुट है वो हमारा 5 लीटर है। इसका मतलब ये है कि जो हमारा हार्ट है वो एक मिनट में 5 लीटर ब्लड को पंप करता है। तो अगर 5 लीटर ब्लड हमारी कैपिलरीज से होते हुए हमारे ऑर्गन तक सब जगह डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, तो हम कह सकते हैं कि एक साइकिल में 250 ml जो ऑक्सीजन है वो डिलीवर करी जाती है। और ये इसका डिलीवर्ड फॉर्म है। इसका जो बाकी का फॉर्म है वो ऑक्सीजन के साथ बाइंड रहता ही रहता है। जब सीवियर, अ, एक्सरसाइज की सिचुएशन आती है, जब बहुत सारे जैसे लैक्टिक एसिड है, कार्बोनिक एसिड है, वो सिक्रेट होते हैं, एच प्लस आयन का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ता है। तो जो अभी यहाँ पर केवल एक ऑक्सीजन या 5 एम एल ऑक्सीजन, अ, डिलीवर करी जाती है, एट द सेम टाइम चारों के चारों आपके हीमोग्लोबिन के पॉकेट्स खाली कर दिए जाते हैं। वो कैसे, वो मैं आपको आगे बताऊंगी। तो आई होप कि ये बात आपको समझ में आई होगी। अब ये देखिए, यहाँ पर मैंने आपको बताया कि हीमोग्लोबिन, ये देखो ये क्या है, ऑक्सीजन इन ब्लड, ये वॉल्यूम मतलब बता रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर क्या बताया है कि प्रेशर कितना है ऑक्सीजन का इन ब्लड। तो अगर आपका पार्शियल प्रेशर 100 है, जब आपका पार्शियल प्रेशर 100 था या 100 से थोड़ा कम था, तो हीमोग्लोबिन में सेचुरेशन भी 100% था। तो ये जो ऑक्सीजन डिलीवर की जा रही थी वो कितनी थी, 20 ml थी। वहीं पर जब आपका पार्शियल प्रेशर, पार्शियल प्रेशर 95 mmHg हुआ, तो हीमोग्लोबिन सेचुरेशन जो था वो आपका 97 था, और जो ऑक्सीजन थी वो कितनी, 19.4 ml कैरी की जा रही थी। तो इस तरीके से जैसे जैसे आपका पार्शियल प्रेशर कम होगा, वैसे वैसे आपका हीमोग्लोबिन सेचुरेशन कम होगा, वैसे वैसे आपकी जो डिलीवरी है ऑक्सीजन की वो भी कम होगी। तो वही चीज़ यहाँ पर है। ये नॉर्मल जब ऑक्सीजनेटेड ब्लड था तो ये काफ़ी सारा आपका हीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन बाइंड था, तो ऑक्सीजन की डिलीवरी भी ज़्यादा हो रही थी। फिर आपका जब ये वीनस ब्लड में आया जहाँ पर 40 mmHg था, तो यहाँ पर जो हीमोग्लोबिन सेचुरेशन था वो कम हो गया, 75% हो गया। जब ये 75% हीमोग्लोबिन का सेचुरेशन हुआ तो कैरी कितनी की गई, 40, आपकी 20 से घट के कितनी, 40 ml वॉल्यूम परसेंटेज पे आया। फिर जब पार्शियल प्रेशर और वीनस ब्लड ड्यूरिंग एक्सरसाइज, क्योंकि जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा CO2 निकलती है, बहुत ही ज़्यादा एसिडिक मीडियम क्रिएट होता है, तो जो हमारा ब्लड है वो हाईली वीनस ब्लड बन जाता है, है ना। इसीलिए हम जल्दी जल्दी वेंटिलेशन करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन को कंज्यूम करने की कोशिश करते हैं। क्यों? क्योंकि टिश्यू में CO2 का कॉन्सेंट्रेशन एक्यूमुलेशन ज़्यादा होता है। तो जब CO2 का एक्यूमुलेशन ज़्यादा होगा ड्यूरिंग एक्सरसाइज तो होगा क्या, आपका पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का और ज़्यादा ड्रॉप हो जाएगा। जब वो ड्रॉप हो जाएगा तो यहाँ पर जो ऑक्सीजन है वो और कम जो है, जैसे अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो खाली टू एम एल आएगी। तो इस तरीके से ये कोरिलेशन है। अब यहाँ पर मैं आपको बता रही हूँ ऑक्सी हीमोग्लोबिन डिसोशिएशन कर्व के बारे में। तो देखो अब हमारा ट्रांसपोर्टेशन मैंने आपको बता दिया कि किस तरीके से सबसे पहले पल्मोनरी वेंटिलेशन के थ्रू लंग्स में ऑक्सीजन आई, तो एल्वियोलाई में पार्शियली प्रेशर हंड्रेड हुआ। जैसे पार्शियल प्रेशर हंड्रेड हुआ फिर कैपिलरी में जाएगी, आपकी पल्मोनरी वेन जो है वो राइट एट्रिया से ब्लड को लेके आ रही है और साथ में आपके एल्वियोलाई है तो वो ऑक्सीजन का डिफ्यूजन कर देंगे, और जैसे ये लेफ्ट हार्ट में जाएगी तो तब तक उसका पार्शियल प्रेशर कितना हो जाएगा, हंड्रेड एम एम एच जी। लेकिन वहीं पर एक ट्विस्ट आया था जहां पर ब्रोंकियल सर्कुलेशन हुआ था, ब्रोंकियल वेन थी जिसने थोड़ा सा जो वीनस ब्लड था उसको इंसर्ट कर दिया, जिस वजह से हमारा पार्शियल प्रेशर हो गया था 95 एम एम एच जी और जो सेचुरेशन था वो 97 परसेंटेज था, और जो ऑक्सीजन कैरी था जहां पहले 20 एम एल था वो घट के आ गया था 19.4 एम एल। और इस तरीके से कैसे वो ब्लड में उसका डिफ्यूज़न हुआ वो भी मैंने डिफ्यूज़न, फिर उसके बाद टिश्यू में कैसे वो डिफ्यूज़ हुई ऑक्सीजन वो भी मैंने समझा दी। अब ये है ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन डिसोसिएशन कर्व। नाम से क्या पता चल रहा है, ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन डिसोसिएशन, मतलब हीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन का किस तरीके से डिसोसिएशन होना है उसको हमें कर्व के थ्रू रिप्रेजेंट करना है। हीमोग्लोबिन कैसे ऑक्सीजन को डिसोशिएट करता है उसको अब हम कर्व के थ्रू पढ़ेंगे, that is called oxy haemoglobin dissociation curve. The curve show relationship between बिल्कुल partially pressure of the O2 in blood and haemoglobin oxygen saturation. अब हीमोग्लोबिन सैचुरेशन जो है वो इंक्रीज होगा बिल्कुल अगर partial pressure of the oxygen in blood increase होगा। अगर पार्शियल प्रेशर मतलब ऑक्सीजन की क्वांटिटी, ऑक्सीजन का डिफ्यूजन ज़्यादा है ब्लड में तो हीमोग्लोबिन का सैचुरेशन भी बढ़ेगा, एकदम सही बात है। आपकी जो सिस्टमिक आर्टरीज होती है, arterial blood leaving the lungs has partially pressure about कितना रहता है, 95। तो इस लाइन को याद रखो क्योंकि अब मैं आपको ये सारा एक तरीके का रिवीजन ही है, अब इसको थोड़ा साइंटिफिक लैंग्वेज में पढ़ ले रहे हैं क्योंकि जो स्टेटमेंट है वो साइंटिफिक लैंग्वेज में ही आते हैं ना। तो ये क्या बात कर रहे हैं कि जो हमारी सिस्टमेटिक आर्टरी होती है जो ब्लड को लेफ्ट साइड से मतलब लेफ्ट हार्ट से ब्लड को लेके जाती है, तो उस समय पार्शियल प्रेशर कितना था, 95 एम एच जी था। क्यों? क्योंकि ब्रोंकियल सर्कुलेशन के थ्रू जो 100 था उससे 95 ड्रॉप हो गया था। जो सिस्टमेटिक आर्टियल है ब्लड इज टिपिकली अराउंड कितने परसेंट सेचुरेशन था, 97% सेचुरेशन था। Normal venous blood from the tissue उसका पार्शियल प्रेशर कितना था, 40 एम एम एच जी होता है।
Haemoglobin in normal venous blood approximate कितने परसेंट सेचुरेट होता है? 75% सेचुरेट होता है विथ ऑक्सीजन के। तो बस ये एक तरीके का थोड़ा सा रिवीजन था किस तरीके से डिसोसिएशन कर्व बनता है। और ये है हमारा ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व, जो हमारा पहला कर्व था उसी का ही ये हल्का सा मॉडिफिकेशन है। क्या है? Pressure of the oxygen in blood, कितना प्रेशर है, प्लस में हीमोग्लोबिन सेचुरेशन, प्लस में ऑक्सीजन का वॉल्यूम, मतलब इन्होंने सारी चीज जो है वो एक साथ कर दी। अगर पार्शियल प्रेशर आप ऑक्सीजन का बढ़ाते हैं ब्लड में, हीमोग्लोबिन सेचुरेशन भी आपका बढ़ा, प्लस में आपका वॉल्यूम जो था ऑक्सीजन का कैरी करने वाला जो वॉल्यूम, जैसे ऑक्सीजन का मैंने बताया था ना 20 ml होता है 100 ml ब्लड में, तो वो भी बढ़ गया। तो ये कैसे आप समझेंगे? अगर आप देखें at the partial pressure of 100, जब 100 पार्शियल प्रेशर है तो आपका 100% सेचुरेशन है, और जो आपका गैस है कितना कैरी किया जा रहा है, 20 ml कैरी किया जा रहा है। अब जैसे जैसे आपका पार्शियल प्रेशर कम हुआ, तो आप ये कहिए जब 40 के नीचे आपका पार्शियल प्रेशर जाता है, तब जाके 40 के नीचे जब आपका पार्शियल प्रेशर जाएगा तब जाके आपका सेचुरेशन सडनली ड्रॉप होता है। अप टू 40 सेचुरेशन कितना है, 75%। 75% क्यों है? क्योंकि 3 ऑक्सीजन स्टिल बाउंडेड है आपके हीमोग्लोबिन के साथ। तो जब आप 40 से नीचे करेंगे, जो बहुत टिपिकल सिचुएशन में जाता है, तो जब आप 40 से नीचे करेंगे पार्शियल प्रेशर आपके ऑक्सीजन का, तब जाके सेचुरेशन एकदम नीचे आता है, अदरवाइज ये हमेशा 50 से ऊपर रहता है हीमोग्लोबिन का सेचुरेशन। तो ये मैंने और अच्छे से आपको लिख दिया है यहाँ पे। 100% अगर पार्शियल प्रेशर है तो 100% सेचुरेशन, 95% यदि पार्शियल प्रेशर है तो 75% सेचुरेशन, 80 अगर पार्शियल प्रेशर है तो 95% सेचुरेशन। अगर आपका मतलब ओवरऑल ये है कि 100 से 50 के बीच में भी अगर जा रहा है तो आपका हीमोग्लोबिन स्टिल 85% सेचुरेट होगा। जब ये 50 से 0 पे जाएगा तब जाके इसमें हल्का सा डीसेचुरेशन आएगा। तो अगर आप 40 की बात करें तो स्टिल 75 है। अब जब 40 के नीचे आएगा तब जाके आपका डीसेचुरेशन कैटेगरी में आता है। 100% सेचुरेशन में 20 ml ऑक्सीजन का वॉल्यूम रहेगा, 75% में 50 ml एंड 25% सेचुरेशन में आपका 5 ml। अब ये देखो, ये थोड़ा सा एक अच्छा एस्पेक्ट्स है जिसे हमें जानना ज़रूरी है।
कि जो अगर आप एक्सरसाइज की बात करें, ठीक है, तो एक्सरसाइज में uptake of oxygen by pulmonary blood और टिश्यू में वो किस तरीके से डिफर करता है, क्योंकि नॉर्मल सिचुएशन में तो हमने पढ़ा 20 एम एल ऑक्सीजन आई, केवल 5 एम एल टिश्यू तक डिलीवर करी गई, बाकी 15 एम एल वापस ले जाया गया। लेकिन एक्सरसाइज में थोड़ा सा अलग होता है। कैसे कि ड्यूरिंग एक्सरसाइज जो बॉडी है वो रिक्वायर करती है 20 टाइम मोर ऑक्सीजन। अभी जो हमारा एक एम एल में अगर काम चल रहा है तो अब हमें 20 एम एल चाहिए एक्सरसाइज के टाइम, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि एक्सरसाइज के टाइम आपकी बहुत सारी ओ टू निकलती है, सी ओ टू बाहर निकलती है टिश्यू से, और ये एसिड का कुछ फॉर्मेशन करती है। तो मैं बताती हूँ, अगर आप एक्सरसाइज में कार्डियक आउटपुट की बात करें तो reduce the time, reduce the time blood expand in a pulmonary capillary by half. इसका मतलब ये है कि ऑब्वियस सी बात है कार्डियक आउटपुट तो इंक्रीज होता है, प्लस में जो आपका ब्लड जहाँ पे पल्मोनरी कैपिलरीज में वो आराम आराम से चलो ठीक है अब तो कुछ ज़रूरत नहीं है, आराम से चले जाएंगे टिश्यू तक। लेकिन एक्सरसाइज में क्या होता है, ब्लड का सर्कुलेशन बहुत बढ़ता है। इसीलिए जब हम देखते हैं जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो हीट बहुत जनरेट होती है, सर्कुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, वेंटिलेशन जो सांस का लेना एंड छोड़ना है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो अब क्या होगा, blood still become fully saturated with oxygen in a pulmonary capillaries due to substantial safety margin for the oxygen diffusion. तो जो चीज़ मैंने आपको बताई थी कि जो आपका ब्लड है वो फुल्ली सेचुरेटेड होता है, जो आपका हीमोग्लोबिन है वो फुल्ली सेचुरेट होता है। अब क्यों होता है वही, क्योंकि जो सेफ्टी है उसको हमें रखना है। अब कैसे, मैं बताती हूँ। Threefold increase in diffusion capillaries for the oxygen during exercise is mainly due to an capillary surface area increase हो जाता है। Uh, this enhanced diffusion capillaries is also aided by the more ideal ventilation perfusion ratio. इसका मतलब ये है वही जब आपका वेंटिलेशन ज़्यादा होगा तो ventilation and perfusion, perfusion blood के केस में होता है एंड वेंटिलेशन एयर के केसेस में होता है। तो वेंटिलेशन परफ्यूजन रेशियो मतलब ऑक्सीजन भी जल्दी से आपके ब्लड में आएगी तो वो वाला रेशियो भी आपका बढ़ जाता है। अब release high amount of the C two. अब ये देखो यहाँ पे हमारी बात आ गई थी कि जब हम एक्सरसाइज ज़्यादा करते हैं तो जो हमारा सी ओ टू है उसका कॉन्सेंट्रेशन टिश्यू में बढ़ेगा, H प्लस आयन टेम्परेचर बढ़ेगा, टू थ्री डी पी जी का कॉन्सेंट्रेशन भी बढ़ेगा, और यही फैक्टर क्या करते हैं, डिक्रीज करते हैं the affinity of the haemoglobin with oxygen. ये मैंने लिखा नहीं है शायद, है ना, इन टर्म्स ऑफ ऑक्सीजन।
इसका मतलब ये है कि ऑक्सीजन से जो हीमोग्लोबिन की डिसोसिएशन है वो किस फैक्टर के थ्रू अफेक्ट होती है। एक तो आपका CO2 है, H, H प्लस आयन है, टेम्परेचर है और बाकी आपका टू थ्री डी पी जी है। तो ये जो फैक्टर्स हैं, जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो ज़्यादा सी ओ टू निकलता है, सी ओ टू निकलता है तो एसिड्स बनते हैं, जब एसिड्स बनते हैं तो H प्लस आयन का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ता है, टेम्परेचर बढ़ता है, और ये सारे फैक्टर मिलके जो अभी हमारी केवल एक ऑक्सीजन रिलीज हो रही थी हीमोग्लोबिन से, अब ये फोर की फोर ऑक्सीजन को रिलीज करा देंगे, क्योंकि ये जो फैक्टर हैं, जैसे H प्लस आयन की अगर आप बात करें तो H प्लस आयन का जो बाइंडिंग है वो हीमोग्लोबिन से ज़्यादा होता है at low partial pressure of oxygen. अब टिश्यू में already partial pressure of oxygen कितना है, 40 एम एम एच जी है, तो पार्शियल प्रेशर लो है, ऊपर से H प्लस आयन का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है। जब H प्लस आयन का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा होगा तो क्या करेंगे, इनको कहीं ना कहीं बाइंड करने के लिए जगह तो चाहिए रहेगी, तो ये कुछ बाइंडिंग इनकी हीमोग्लोबिन की मैं अभी आपको बताऊंगी जो ग्लोबल चैन है वहां पे होता है। एट द सेम टाइम ये ऑक्सीजन को भी डी अटैच कराते हैं हीमोग्लोबिन से, और खुद ऑक्सीजन को डी अटैच करके यहाँ पे खुद जुड़ जाते हैं ऐसे। तो ये सिचुएशन एक्सरसाइज की है। तो अब आपका क्या हो रहा है, ट्वेंटी की ट्वेंटी एम एल ऑक्सीजन यहाँ पर दे दी जा रही है। जो नॉर्मल सिचुएशन में फाइव एम एल दे रहे थे, अब कितनी दे रहे हैं, ट्वेंटी की ट्वेंटी एम एल ऑक्सीजन यहाँ पर टिश्यू में डिलीवर्ड कर दी जाती है ड्यूरिंग एक्सरसाइज। अब ये देखो, ये एक रिलेशनशिप है between haemoglobin and oxygen partial pressure. तो ये जो हमने पुराना पढ़ा है बस उसी का ही एक रिवीजन है। तो मैं एक स्लाइड रख दी कि इतना सारा हम पढ़ के आ रहे हैं, अब कितनी चीज़ें याद हैं ये भी तो पता होना चाहिए। तो देखिए क्या होगा, जो आपका पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन है कंट्रोल करता है कि how much oxygen bind to the haemoglobin. बिल्कुल कैसे, अगर पार्शियल प्रेशर ज़्यादा है तो ज़्यादा ऑक्सीजन का बाउंडेशन होगा हीमोग्लोबिन के साथ, यदि पार्शियल प्रेशर कम है तो कम ऑक्सीजन बाइंड करेगी। हीमोग्लोबिन कैन फुल्ली सैचुरेटेड और पार्शियली सैचुरेटेड, ये भी हम देखते हैं। फुल्ली सैचुरेटेड अगर पार्शियल प्रेशर हंड्रेड है, वहीं पर अगर आप पार्शियल प्रेशर उसकी बात कर लें, फोर्टी की बात कर लें, तो वहाँ पर आपका सेवेंटी फाइव परसेंट सैचुरेशन होता है। तो मतलब फुल्ली सैचुरेटेड है प्लस पार्शियली सैचुरेटेड भी है। परसेंट सैचुरेशन जो है वो रिफ्लेक्ट करता है average oxygen content to the haemoglobin. बिल्कुल ऑक्सी हीमोग्लोबिन कर्व जो है वो लिंक होता है आपके पार्शियल प्रेशर सैचुरेशन लेवल पे। बिल्कुल हाई पार्शियल प्रेशर अगर लंग्स में है तो मोर ऑक्सीजन बाइंड करेगी हीमोग्लोबिन पे, और लो जो है टिश्यू से अगर in low partial pressure tissue है तो यहाँ पर ये डिबाउंड कर देती है, यहाँ पर लॉस हो जाता है आपकी ऑक्सीजन का, डिलीवर्ड हो जाती है। पार्शियल प्रेशर 40 पे 75% सेचुरेशन होता है। हाई पार्शियल प्रेशर रहे 60 से 100 एम एम एच जी रहे तो आपको हीमोग्लोबिन सेचुरेशन यील्ड कितना 90% मिलता है। हीमोग्लोबिन का पार्शियल प्रेशर जो है curve explain performance at the high altitude are with the health issues. इसका मतलब ये है कि जो हीमोग्लोबिन की ऑक्सीजन के साथ बाइंडिंग है, कई बार ऐसा भी होता है कि जो हमारा हीमोग्लोबिन है वहाँ पर ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर ज़्यादा है लेकिन हीमोग्लोबिन बाइंड ही नहीं कर रहा है ऑक्सीजन से, at the partial pressure of 100 M M H G hundred percent saturation हो ही नहीं रहा है। तो उस सिचुएशन में क्या होता है कि मतलब अगर कोई ना कोई हाई एल्टीट्यूड की सिचुएशन है या फिर कोई हेल्थ इश्यूज है, बिटवीन 40 से लेके आपके 20 M M H G of the partial pressure of oxygen थोड़ा सा स्मॉल चेंज आएगा और आपका जो ऑक्सीजन है वो सिग्निफिकेंटली रिलीज होगा। इसका मतलब क्या है, जैसे अभी हमने एक्सरसाइज में पढ़ा, एक्सरसाइज में क्या हो रहा था कि बहुत ज़्यादा सी ओ टू का प्रोडक्शन हो रहा था, एट द सेम टाइम जब नॉर्मल पर, पर्सन में जो टिश्यू है उसमें कितना कॉन्सेंट्रेशन है पार्शियल प्रेशर ओ टू का 40 एम एम एच जी, तो ये एक्सरसाइज में 40 से 20 तक के बीच में आ जाता है। जब ये 20 तक के बीच में आएगा तो यहाँ पे रैपिडली डिफ्यूजन होगा, क्योंकि अभी जो डिफरेंसेस अगर मान के चलो हंड्रेड से 40 तक था, 95 से 40 था, मतलब 60 का डिफरेंस था, लेकिन अब वो घट के और कम ज़्यादा हो गया जब डिफरेंसेस, तो क्या हुआ, रैपिड डिफ्यूजन होता है। Active tissue with a low partial pressure releases more oxygen for the metabolic need, बिल्कुल। तो अगेन ये फिर एक और डायग्राम है जिसमें वही परसेंटेज सेचुरेशन का है। अब मैं ये बार बार ग्राफ आपके सामने क्यों लेके आ रही हूँ जो एक ही बात कर रहे हैं, क्योंकि CSIR में ऐसे ही ग्राफ आपसे पूछ लिए जाते हैं ना, तो आप इन सारे ग्राफ से यूज टू हो जाएं कि कितने टाइप के ग्राफ बन सकते हैं, कैसे कैसे उनके डायमीटर हो सकते हैं, तो तब जाके आप उस प्रॉब्लम को या वो क्वेश्चन जो है उसको आसानी से रिजॉल्व कर लेंगे, है ना। इसीलिए मैं आपको बार बार इन चीज़ों से यूज टू कराती हूँ। यहाँ पर दिया है पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन और यहाँ पर अगेन परसेंटेज सेचुरेशन। तो यहाँ पर देखिए जब ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड था इन आर्टरी तो क्या हुआ, यहाँ पर 100% सेचुरेशन होगा। क्यों 100% सेचुरेशन होगा? क्योंकि यहाँ पर तो भाई ऑलरेडी अपन का हीमोग्लोबिन फुल्ली सेचुरेटेड है। अब ये जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है जो वेन में है, तो यहाँ पर आपका पार्शियल प्रेशर कम होता है, तो यहाँ पर सेचुरेशन भी आपका कम होगा। और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कॉन्ट्रैक्टिंग आपका क्या है, ये है मसल्स की, स्केलेटल मसल्स की बात हो रही, तो वहां पर भी आपका जो पार्शियल प्रेशर है वो कितना घट के आ जाता है, 40 से नीचे, ये वाला पॉइंट है।
ठीक, तो इस तरीके से ये आपका डिफरेंट डिस्ट्रीब्यूशन है। अब हम फैक्टर की थोड़ी सी बात कर ले रहे हैं क्योंकि ये भी इम्पोर्टेंट है कि हीमोग्लोबिन में ऐसे कौन-कौन से फैक्टर हैं जो हीमोग्लोबिन की ऑक्सीजन के साथ बाइंडिंग एफी, एफी क्या कहूँ, बाइंडिंग एफिनिटी को कम या ज़्यादा करते हैं। तो पहला क्या है, जैसे हमारा है एसिडिक पीएच। तो एसिडिक पीएच का मतलब ये है कि जब आप H प्लस आयन के कॉन्सेंट्रेशन को एट हाई एसिडिटी, जब आप हाई एसिडिटी की बात कर रहे हैं मतलब H प्लस आयन का कॉन्सेंट्रेशन आपने बढ़ा दिया है, एट द सेम टाइम आपका जो पीएच है वो लोअर है, तो रिड्यूस करता है हीमोग्लोबिन बाइंडिंग एफिनिटी और प्रमोट करता है ऑक्सीजन का हीमोग्लोबिन से रिलीज होना। तो एक तरीके का ये जो H प्लस आयन है ये अच्छे ही फैक्टर हैं, क्योंकि हमने इतनी मेहनत करके जहाँ पर अभी केवल हमने फाइव एम एल ड्रॉप करवाया, अगर हम टेन एम एल ड्रॉप करवाएं तो और अच्छी बात है। तो होगा क्या कि अभी जो आपका हीमोग्लोबिन बाइंड कर रहा है आपकी ऑक्सीजन के साथ, अगर H प्लस आयन का आप कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाते हैं तो जहाँ पर एक ऑक्सीजन रिलीज हो रही थी आप यहाँ से टू ऑक्सीजन या थ्री ऑक्सीजन रिलीज हो जाएंगी। तो जो H प्लस आयन है वो ऑक्सीजन की एफिनिटी कम करते हैं टुवर्ड्स हीमोग्लोबिन। एक्टिव टिश्यू जो है वो प्रोड्यूस करते हैं lactic acid, carbonic acid and contribute करते हैं टुवर्ड्स इंक्रीज एसिडिटी। एसिडिटी मतलब पीएच को कम करेंगे, H प्लस आयन को ये प्रोड्यूस करते हैं आपके lactic acid, carbonic acid. Lower pH shift the oxygen haemoglobin dissociation curve towards the right side and decrease oxygen saturation at the given partial pressure, that is called Bohr effect. मतलब H प्लस आयन कॉन्सेंट्रेशन की जब बात कर, करी जाती है और उसका इफेक्ट देखा जाता है कि किस तरीके से वो ऑक्सीजन का हीमोग्लोबिन बाइंडिंग के साथ कम या ज़्यादा इफेक्ट शो कर रहा है, दैट इज कॉल्ड आपका बोहर इफेक्ट। ठीक है, और आपका जो कर्व है वो राइट हैंड साइड की तरफ शिफ्ट होगा। अभी वो मैं कर्व भी आपको दिखाऊंगी। बोहर इफेक्ट जो है वो वाई डायरेक्शनल होता है। कैसे? हायर H प्लस आयन का अगर आप कॉन्सेंट्रेशन देंगे तो ऑक्सीजन रिलीज होगा फ्रॉम द हीमोग्लोबिन, और अगर आप H प्लस आयन को डिटैच करेंगे, binding causes H plus ion to detach from the haemoglobin. Lower pH जो है वो फैसिलिटेट करता है, वही बात है, ऑक्सीजन को, ऑक्सीजन रिलीजिंग को। तो इसीलिए ये ज़रूरी फैक्टर है क्योंकि अब टिश्यू तक जहाँ पे हमारी गई हुई थी ऑक्सीजन, तो अब उसको डिटैच होना है, तो यही H प्लस आयन जो फैक्टर है वो काम करते हैं। लेकिन अब ये H प्लस आयन आएंगे कहाँ से, ये भी मैं आपको बताऊंगी। अब कन्वर्सली हायर पीएच जो है वो इंक्रीज करता है ऑक्सीजन की बाइंडिंग को। ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन को अगर पीएच कम है, अगर H प्लस आयन है ही नहीं, तो आप ये मान के चलिए कि रिलीज होगी ही नहीं ऑक्सीजन, क्योंकि जो हीमोग्लोबिन है वो इतने टाइटली बाइंड करके रखेंगे ऑक्सीजन को कि रिलीज ही नहीं होगा। तो ये जो H प्लस आयन है इनका थोड़ा सा होना ज़रूरी है। और इस सिचुएशन पे जब पीएच हाई होगा, H प्लस आयन का कॉन्सेंट्रेशन कम होगा, तो जो डिसोसिएशन कर्व है वो लेफ्ट हैंड साइड की तरफ शिफ्ट होगा। तो यही है आपकी नॉर्मल सिचुएशन, ये है जहां पर पीएच है 7.4। जब पीएच को आपने लो कर दिया तो आपका जो कर्व है वो कहाँ पर राइट हैंड साइड की तरफ हुआ, और जैसे ही आपने पीएच को बढ़ाया तो आपका जो कर्व है वो लेफ्ट हैंड साइड की तरफ शिफ्ट हुआ। फिर नेक्स्ट फैक्टर क्या है, partial pressure of the oxygen, sorry carbon dioxide. ये भी एक फैक्टर है जो आपकी ऑक्सीजन की बाइंडिंग एफिनिटी जो है टुवर्ड्स हीमोग्लोबिन उसको अफेक्ट करता है। तो अगर पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 ज़्यादा है तो जो आपका कर्व है वो आपका राइट हैंड साइड को शिफ्ट होगा, मतलब जो आपकी ऑक्सीजन है वो रिलीज होगी। अब इसको कुछ इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा अगर CO2 आपकी टिश्यू में है, अगर टिश्यू CO2 को ज़्यादा रिलीज कर रहा है तो होगा क्या कि वहाँ पर CO2 प्लस वाटर आपस में रिएक्शन करके बनाते हैं कार्बोनिक एसिड, और कार्बोनिक एसिड फर्दर डिवाइड होता है बाइकार्बोनेट में एंड H प्लस आयन में, और यही H प्लस आयन जो CO2 के थ्रू कार्बोनिक एसिड के थ्रू बने हुए हैं वो ही आपकी ऑक्सीजन रिलीजिंग को क्या करते हैं, बढ़ाते हैं। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि अगर पार्शियल प्रेशर CO2 का भी आप बढ़ाएंगे तो ऑक्सीजन बाइंडिंग एफिनिटी आपकी ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन की कम होगी और कर्व जो है वो राइट हैंड साइड की तरफ शिफ्ट होगा। अब partial pressure of the oxygen pH से भी रिलेटेड होता है, लाइक कि जैसे high partial pressure of oxygen रहेगा तो H प्लस आयन का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा रहेगा, पीएच आपका एट द सेम टाइम कम रहेगा। CO2 in the blood turn into carbonic acid, वही जो मैंने आपको बताया है with carbonic anhydrase. Carbonic acid generate करते हैं आपके हाइड्रोजन आयन को जो पीएच को डिक्रीज करता है। Elevated partial pressure of the CO2 lead to the acidic environment. During exercise आपका जो लैक्टिक एसिड है वो ऑल्सो रिड्यूस करता है ब्लड के पीएच को। Lower partially pressure of the CO2 at higher pH shift, अगर पार्शियल प्रेशर CO2 का कम कर दिया जाए तो आपका पीएच जो है वो हाई तरफ शिफ्ट होगा, आपका H प्लस आयन का कॉन्सेंट्रेशन भी कम होगा। तो इस समय आपका जो बाइंडिंग एफिनिटी है ऑक्सीजन की और हीमोग्लोबिन की इंक्रीज होगी और कर्व जो है वो लेफ्ट हैंड साइड की तरफ शिफ्ट होगा। तो अगेन ये डायग्राम है, अगर हाई पार्शियल प्रेशर रहेगा O2 का तो जो आपका कर्व है वो आपका शिफ्ट होगा राइट हैंड साइड। ये नॉर्मल का स्ट्रक्चर है और जो ब्लू वाला है वो बेसिकली आपके low P low partial pressure of CO2 को बताता है।
अब ये टेम्परेचर है कि हायर टेम्परेचर जो है वो इंक्रीज करता है ऑक्सीजन रिलीज को, ये अगेन ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व को फेवर करता है। Heat is a by product of the metabolic rate reaction, बिल्कुल मसल्स कॉन्ट्रेक्शन भी आपका टेम्परेचर को बढ़ाता है। Metabolic activity cell require more oxygen and release heat और एसिड जो प्रमोट करते हैं ऑक्सीजन रिलीज को। फीवर भी सिमिलर इफेक्ट को देता है क्योंकि फीवर के टाइम भी हमें टिश्यू को ऑक्सीजन की ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो क्या होगा कि वहाँ पर भी जो ऑक्सीजन का डिसोसिएशन ज़्यादा है। During hypothermia slow metabolism reduce oxygen demand और कॉजिंग क्या होगा, जो ऑक्सीजन है वो रिमेन बाउंडेड करे रहेगी आपकी हीमोग्लोबिन से और जो आपका कर्व है वो लेफ्ट हैंड साइड की तरफ शिफ्ट होगा। तो ये डायग्राम है हमारा बेसिकली टेम्परेचर का। इस टेम्परेचर को आप प्लीज़ याद रखिए कि किस किस टेम्परेचर पे टिश्यू जो हमारा कर्व है वो शिफ्ट होगा। फिर ये है बिसफॉस्फोग्लिसरेट, टू थ्री बिसफॉस्फोग्लिसरेट। तो टू थ्री बिसफॉस्फोग्लिसरेट है वो भी रिड्यूस करता है हीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन की एफिनिटी को, ये फैसिलिटेट करता है आपकी ऑक्सीजन रिलीज को। जो आपका बीपीजी है वो क्रिएट करता है red blood cells during glucose breakdown, मतलब जब हम ग्लाइकोलिसिस की बात करते हैं तो ग्लाइकोलिसिस में ही ये बनता है, आपने पढ़ा भी होगा जब आप मेटाबॉलिक पाथवे पढ़ते होंगे तो। When BPG bind to the haemoglobin, जो बीटा ग्लोबिन चैन है वो हाईली ससेप्टेबल होती है इसकी बाइंडिंग से। वहीं पर जब हम गामा चेन की बात करते हैं, जो हम फीटल हीमोग्लोबिन होता है वो हाईली ससेप्टेबल नहीं होता towards BPG. And higher BPG level lead to the more oxygen unloading from the haemoglobin. चार पैकेट्स में बंधे हुए थे, लेकिन अगर बीपीजी की भी कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा दी जाए तो ये अनलोडिंग मतलब हीमोग्लोबिन को ऑक्सीजन से डिसोसिएट कराता है। सर्टेन हार्मोन जैसे आपके थायरोक्सिन है, human growth hormone, epinephrine, norepinephrine and testosterone promote करते हैं आपके बीपीजी फॉर्मेशन को। People with a high altitude tend to have a elevated BPG. तो ये कुछ पॉइंट्स थे। अब ये एक डायग्राम है जिसमें सिंपली अब ये पूरा रिवीजन के तौर पे ही है कि जैसे ये यहाँ पे हमारा एल्वियोलाई था, वहाँ पर अगर हम ऑक्सीजन, ये एक्चुअली O2 और CO2 दोनों का एक कॉमन डायग्राम है, लेकिन अभी हम फोकस करेंगे केवल O2 पे। तो O2 ट्रांसपोर्टेशन में 1.5% कैसे हो रहा था, डिसॉल्व प्लाज्मा के थ्रू, बाकी आपका 98.5% हो रहा था हीमोग्लोबिन के थ्रू। तो कैसे, ये देखिए यहाँ पर एल्वियोलाई में, चलो रिवाइज कर लेते हैं एक बार। एल्वियोलाई में पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का कितना है, 100 mmHg।
आपका जो वीनस ब्लड है, वीनस ब्लड की मैं बात कर रही हूँ, वहां पर कितना है, मतलब जब आपका राइट हैंड साइड से ब्लड आया है लंग्स में तब वो कितना लेके आया है, 40 mmHg। 40 mmHg में हीमोग्लोबिन सैचुरेशन कितना है, 95%, 97%। अब इसके बाद आपका ये जब प्योर बना तो प्योर बना तो इससे कितना 40 से कितने में कन्वर्ट हुआ, 100 mmHg में। और यही 100 mmHg जब ब्रोंकियल सर्कुलेशन हुआ तो कितने में कन्वर्ट हो गया, 95 mmHg में। ये सारा ऑक्सीजन का पार्शियली प्रेशर की बात हो रही है। और ये 95 mmHg आगे चल के आपका क्या करेगा, टिश्यू तक डिलीवर्ड होगा, जहां पर ऑक्सीजन का अमाउंट कितना था, 19.4 ml वॉल्यूम। इस तरीके से ऐसे ऐसे ये आया पूरा, और फिर आपके टिश्यू में डिसॉल्व फॉर्म तो कितना है 1.5% और बाकी हीमोग्लोबिन कर देता है रिलीज। तो ये पूरा पाथवे था। अब इससे थोड़ा सा बस और देख लो, ऑक्सीजन है, इनहेल करा, एल्वियोलाई है, पार्शियल प्रेशर 100 mmHg, यहाँ पर पार्शियल प्रेशर आपका कितना है, अभी है 40 mmHg। आसानी से डिफ्यूजन हो जाएगा, पहले आ जाएगा आपका इंटरस्टिशियल फ्लूइड में, और ये मैं यहाँ का बात बता रही हूँ पल्मोनरी कैपिलरी में आया। पल्मोनरी कैपिलरीज में जैसे ही ये आया तो ये कितना हो गया, अब 100 हो गया, क्योंकि यहाँ पर 100 था, यहाँ पर 40 था, लेकिन इक्वल अप करना था तो 100 का 100 mmHg हो गया। अब ये O2 डिफ्यूजन के थ्रू ही चला जाता है आपकी आरबीसी में। आरबीसी में इसको क्या मिले, हीमोग्लोबिन मिले, तो इसने O2 ने हीमोग्लोबिन के साथ रिएक्शन कर दी और आपका बना लिया haemoglobin at the same time. लेकिन यहाँ पर जो हीमोग्लोबिन था वो बाइंड करा हुआ था H प्लस आयन से, क्योंकि ये सारी रिएक्शन एक आरबीसी में, ऐसा तो है नहीं कि एक आरबीसी केवल ऑक्सीजन के लिए स्पेशली फैसिलिटेट करती है, CO2 का ट्रांसपोर्टेशन भी वो फैसिलिटेट करती है। तो CO2 जब वाटर के साथ मिलके कार्बोनिक एसिड बनाता है और ये कार्बोनिक एसिड आपके डिवाइड होते हैं बाइकार्बोनेट में और आपके होते हैं H प्लस आयन में, तो ये जो H प्लस आयन है ये हीमोग्लोबिन के साथ यहाँ पे करा हुआ है बाइंड, लेकिन यहाँ पर पार्शियल प्रेशर जो ऑक्सीजन का है वो बढ़ के कितना हो गया, 100 mmHg। जब यहाँ पर 100 mmHg है तो मतलब ऑक्सीजन ज्यादा डोमिनेटिंग है, यहाँ पर H प्लस आयन की चलेगी ही नहीं। तो जब ऑक्सीजन ज्यादा डोमिनेटिंग है तो ये क्या करेगा कि हाइड्रोजन को हटाएगा और खुद बाइंड कर जाएगा और बन जाएगा ऑक्सी हीमोग्लोबिन। अब ये जो ऑक्सी हीमोग्लोबिन है, अब ये पूरे ब्लड में सर्कुलेट हो रहा है बढ़िया आराम से। लेकिन अब क्या हुआ, ये जो ऑक्सी हीमोग्लोबिन है ये यहाँ देखो, अब ये वापस आया, जब ये टिश्यू में आया तो टिश्यू में कितना था पार्शियल प्रेशर, जब इसको टिश्यू में जाना है तो यहाँ पर पार्शियल प्रेशर होगा आपका 40 mm Hg टिश्यू में। तो जब 40 mm Hg है तो 100 के टाइम तो ये बहुत उछल रहे थे, इनने सडन जो है क्या करा, हीमोग्लोबिन जो हाइड्रोजन था उसको धक्का दिया और खुद बाइंड हो गए। लेकिन जब यहाँ पे इनने देखा 40 mm Hg है तो अब H प्लस आयन इनको धक्का देके कि भाई अब आप निकलिए, अब आप रिलीज होइए, क्योंकि अब आपका यहाँ पे ज़्यादा वर्चस्व नहीं है। तो ये सीधा अब टिश्यू को एट द सेम टाइम ज़रूरत भी है, तो क्या होगा कि ये आपका पूरा जो ऑक्सीजन है वो यहीं के यहीं छूट जाएगा और ये H प्लस आयन खुद हीमोग्लोबिन से बाइंड करेंगे और O2 जो है वो आपके डिफ्यूजन्स के थ्रू पूरी चली जाएगी टिश्यू सेल्स में। तो इस तरीके से ये जो है ये पूरी साइकिल चलती रहती है। फिर से ऑक्सीजन बाइंड करेगी H प्लस आयन, फिर ये CO2, फिर अब जब मैं CO2 ट्रांसपोर्टेशन बताऊंगी ना तब जाके ये दोनों रिएक्शंस, अभी आपका केवल O2 ट्रांसपोर्टेशन क्लियर हुआ है, फिर जब मैं CO2 ट्रांसपोर्टेशन बताऊंगी तो वो भी क्लियर हो जाएगा। देखो तो इस तरीके से आज हमने O2 ट्रांसपोर्टेशन पूरा पढ़ लिया है। आई होप कि आपको चीज़ें समझ भी आ गई होंगी। अगर नहीं भी समझ में आई हैं तो परेशान मत होना, एक बार फिर से पढ़ के देख लेना। चाहो तो किसी बुक से भी देख सकते हो, अदरवाइज मैंने यहाँ पे सारी चीज़ें ही डिस्कस कर दी हैं तो समझ में आ जाना चाहिए। फिर जब हम CO2 ट्रांसपोर्टेशन भी पढ़ लेंगे डिटेल में, उसके बाद हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, क्योंकि इसमें जो भी क्वेश्चंस हैं वो इंटरकनेक्टेड क्वेश्चन है। मतलब वो पार्शियल प्रेशर की अगर बात करते हैं तो ऑक्सीजन और CO2 दोनों का बात करते हैं, तो जब तक आप गैसियस ट्रांसपोर्टेशन पूरा नहीं पढ़ लेते तो समझ में नहीं आएगा। तो हमारा जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें हम क्या पढ़ेंगे, CO2 ट्रांसपोर्टेशन के बारे में पढ़ेंगे, प्लस सारे क्वेश्चंस जो है उनको सॉल्व कर लेंगे। अगर ये लेक्चर आपको अच्छा लगा है, आपके लिए हेल्पफुल है, तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और जो भी क्वेरीज है आप हमें सीधा कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं। Thank you for the listening.